नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC PET EXAM के लिए सामान्य हिंदी का संपूर्ण रिवीजन करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको जितने भी टॉपिक दिख रहे हैं ये सभी टॉपिक आपके सिलेबस में दिए गए हैं और इन सभी टॉपिक को एक ही क्लास में देखेंगे, इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए। सभी टॉपिक से दोस्तों पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करेंगे, फिर उसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले दोस्तों सन्धि और विलोम से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य को देखेंगे, उसके बाद इसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे, उसके बाद अगला टॉपिक शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों सन्धि को समझते हैं। सन्धि किसे कहते हैं? दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे सन्धि कहते हैं। सन्धि के तीन भेद होते हैं। पूछा जाता है सन्धि के कितने भेद होते हैं, तो सन्धि के तीन भेद होते हैं। कौन-कौन? स्वर सन्धि, व्यंजन सन्धि और विसर्ग सन्धि। तीनों को याद रखिएगा, तीनों को देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों स्वर सन्धि को देखेंगे। देखिए दोस्तों स्वर सन्धि के कुल पांच भेद होते हैं। कौन-कौन? पहला है दीर्घ सन्धि, दूसरा है गुण सन्धि, तीसरा है वृद्ध सन्धि, चौथा है यण सन्धि, पांचवा है अयादि सन्धि। इन सबको अलग-अलग ट्रिक के माध्यम से देखेंगे, उसके बाद प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सन्धि है दोस्तों आपका दीर्घ सन्धि। दीर्घ सन्धि किसे कहते हैं, कैसे पहचानेंगे? तो देखिए दोस्तों, जब ह्रस्व या दीर्घ, ह्रस्व का मतलब छोटा, दीर्घ का मतलब बड़ा, जब ह्रस्व या दीर्घ आ ई उ री के बाद समान स्वर आए तो दोनों मिलकर दीर्घ स्वर हो जाते हैं, मतलब बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ और री हो जाते हैं, तो उसे हम दीर्घ स्वर सन्धि कहते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए देखिए, सत्य धन अर्थी, सत्य में देखिए लास्ट में आ आ रहा है और अर्थी में पहले आ है, छोटा आ और छोटा आ दोनों मिलकर यहाँ पर सत्यार्थी मतलब बड़ा आ हो रहा है, वृद्धि हो रही है, तो इसका मतलब यह दीर्घ सन्धि है। ट्रिक क्या है दोस्तों, बीच में बड़ी मात्रा लगी हो तो वह दीर्घ सन्धि होता है। जैसे सत्यार्थी में देखिए या में बड़े आ की मात्रा लगी है, इसलिए यह दीर्घ सन्धि है। और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा गया है गीत धन अंजलि बराबर गीतांजलि। गीतांजलि में देखेंगे ता में आ की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यह क्या है, यह दीर्घ सन्धि का उदाहरण है। ऐसे ही सरलार्थी में देखिए ड़ा में आ की मात्रा लगी है, बड़े आ की मात्रा, इसलिए यह क्या है, दीर्घ सन्धि है। गिरीन्द्र में देखिए र में बड़ी ई की मात्रा लगी है, इसलिए यह क्या है, दीर्घ सन्धि है। ठीक है, तो इस तरह से आप दीर्घ सन्धि को आसानी से पहचान सकते हैं। ठीक है, तो पहला सन्धि आपका कंप्लीट हुआ। दूसरा सन्धि है दोस्तों गुण सन्धि। गुण सन्धि को कैसे पहचानेंगे? यदि आ या बड़ा आ के बाद ई या बड़ी ई, उ या बड़ा उ, री आते हैं तो दोनों वर्ण आपस में मिलकर क्रमशः ए ओ आर हो जाते हैं। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आ या बड़ा आ के बाद ई या बड़ी ई आए तो क्या होता है, ए हो जाता है। और यदि आ या बड़ा आ के बाद उ या बड़ा उ आए तो ओ हो जाता है, और आ या बड़ा आ के बाद री आए तो अर हो जाता है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर देखिए, देव धन इंद्र बराबर देवेंद्र। यहाँ पर देखिए दोस्तों, देव, देव में लास्ट में आ आ रहा है और इंद्र में पहले ई है, मतलब आ और ई दोनों मिलकर क्या हो रहे हैं, ए हो रहे हैं। यहाँ पर देवेंद्र हो जा रहा है, ठीक है। इस तरह से आप इसे पहचान सकते हैं। ट्रिक क्या है, ट्रिक भी देख लीजिए। बीच में ऊपर एक मात्रा लगी हो, यहाँ पर देखिए देवेंद्र में दोस्तों एक मात्रा ऊपर लगी हुई है, मतलब एक मात्रा लगी रहेगी तो क्या होगा, गुण सन्धि होगा। और यदि इस तरह से दो मात्रा लगी रहेगी तो क्या होगा, वृद्धि सन्धि हो जाएगा। यहाँ पर एक मात्रा लगी है इसलिए गुण सन्धि है। और एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पर देखिए भारत धन इंदु बराबर भारतेंदु, भारतेंदु में ऊपर एक मात्रा लगी है इसलिए क्या है, गुण सन्धि है। सूर्य धन उदय बराबर सूर्योदय, सूर्योदय में देखिए ऊपर एक मात्रा लगी है इसलिए गुण सन्धि है। महाधन ईश बराबर महेश, महेश में हा में देखिए एक ही मात्रा लगी है, एक ही मात्रा है इसलिए यह गुण सन्धि है। तो इस तरह से दोस्तों आप गुण सन्धि को आसानी से पहचान सकते हैं ट्रिक के माध्यम से। बीच में ऊपर एक मात्रा लगी हो तो वह गुण सन्धि होता है। चलिए अगला सन्धि है दोस्तों वृद्ध सन्धि। वृद्ध सन्धि को कैसे पहचानेंगे? जब आ या बड़ा आ के बाद ए या बड़ा ए आए तो दोनों के मेल से बड़ा ए हो जाता है, और आ या बड़ा आ के बाद ओ या औ आए तो दोनों के मेल से औ हो जाता है, ठीक है। उदाहरण के लिए यहाँ पर देखिए सदा धन एव बराबर सदैव। यहाँ पर देखिए सदा में आ की मात्रा लास्ट में आ रही है और उसके बाद एव में ए आ रहा है, तो आ और ए मिलकर यहाँ पर सदैव मतलब अय हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप पहचान सकते हैं। अब ट्रिक क्या है इसमें देखिए, बीच में ऊपर दो मात्रा लगी हो, जिस शब्द के बीच में ऊपर दो मात्रा लगी हो तो वहां पर वृद्ध सन्धि होता है। जैसे कि सदैव में देखिए द में आई की मात्रा मतलब दो मात्रा लगी हुई है, इसलिए क्या है ये वृद्ध सन्धि है। और एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पर देखिए परम धन ओजस्वी बराबर परमोजस्वी, म में देखिए औ की मात्रा लगी हुई है मतलब दो मात्राएं लगी हुई हैं ऊपर, इस तरह से देखिए इस तरह से दो मात्राएं लगी रहेंगी तो क्या होगा, वृद्ध सन्धि होगा, और एक मात्रा लगी रहेगी तो गुण सन्धि होगा। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ये ट्रिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सन्धि देखते हैं। अगला सन्धि है दोस्तों यण सन्धि। यण सन्धि का नियम क्या है, जब इ, ई, उ, उ और री के बाद असमान स्वर आए तो इ, ई का या हो जाता है, उ, उ का वा हो जाता है, री का रा हो जाता है और री का ला हो जाता है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल यहाँ पर देखते हैं। एग्जाम्पल लिखा है यदि धन अपि बराबर यद्यपि। यदि में देखिए यदि में क्या आ रहा है, ई आ रहा है और उसके बाद आ आ रहा है, ई और आ मिलकर यहाँ पर या हो रहा है, यद्यपि हो रहा है, ठीक है। ट्रिक क्या है, ट्रिक से कैसे पहचानेंगे, यहाँ पर देखिए या व र के पहले आधा शब्द आता है तो वहां पर यण सन्धि होता है। जैसे कि यहाँ पर यद्यपि में देखिए या से पहले आधा दा है इसलिए क्या है ये यण सन्धि है। ऐसे ही इत धन आदि बराबर इत्यादि, इत्यादि में कौन सी सन्धि है तो यण सन्धि है। कैसे, या में देखिए या से पहले आधा ता लगा हुआ है इसलिए क्या है ये यण सन्धि है। इसको पहचान लीजिए इस ट्रिक के माध्यम से बहुत ही आसानी से।
सुधन आगत, सुधन आगत बराबर स्वागत होता है। देखिए वा से पहले आधा सा आया हुआ है, इसलिए क्या है, यण सन्धि है। तो ट्रिक याद रखिएगा, या वा रा के पहले आधा शब्द आए तो वहां पर क्या होता है, यण सन्धि होता है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सन्धि है दोस्तों अयादि सन्धि। अयादि सन्धि किसे कहते हैं? जब ए ए ओ औ के बाद असमान स्वर आए तो ए की जगह ऐ और ऐ की जगह आय, ओ की जगह औ और औ की जगह आव हो जाता है, तो इसे अयादि सन्धि कहते हैं। चलिए इससे संबंधित एग्जाम्पल और ट्रिक देखते हैं। पहले एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर देखिए ने धन अन बराबर नयन हो रहा है। आपको बताया गया यदि ए के बाद कोई असमान वर्ण आए तो ए का अय हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ने धन अन का यहाँ पर नयन हो गया। नयन क्या है? अयादि सन्धि का उदाहरण है। चे धन अन बराबर चयन क्या है? अयादि सन्धि का उदाहरण है। नय धन अक बराबर नायक क्या है? अयादि सन्धि का उदाहरण है। ट्रिक क्या है? ए ए ओ औ की मात्रा नहीं आती है अयादि सन्धि में, ठीक है। और अधिकतम तीन अक्षर के शब्द होते हैं, जैसे कि नयन देखिए अधिकतम तीन अक्षर का शब्द है, इसमें ए और ओ की मात्रा नहीं है। चयन में भी ए ओ की मात्रा नहीं है, नायक में भी ए और ओ की मात्रा नहीं है, इसलिए क्या है, ये अयादि सन्धि है। ट्रिक है पहचानने का। हवन में देखिए कोई मात्रा नहीं है, मतलब ए और ओ की मात्रा नहीं है, और लगभग तीन अक्षर के जो शब्द होते हैं वह क्या होते हैं, अयादि सन्धि होते हैं, जिसमें ए और ओ की मात्रा नहीं होती है, ठीक है। अब यहाँ से दोस्तों व्यंजन सन्धि देखेंगे। इसके पहले आपका स्वर सन्धि पूरा कंप्लीट हो गया। व्यंजन सन्धि किसे कहते हैं? जब व्यंजन के बाद व्यंजन या स्वर का मेल होता है तो उससे होने वाले विकार या परिवर्तन को ही व्यंजन सन्धि कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए दिक धन अंबर, दिक में देखिए का क्या है, व्यंजन है, आ क्या है, अंबर में आ देखिए स्वर है, तो यहाँ पर व्यंजन और स्वर का मिलन हो रहा है, इसलिए यहाँ पर व्यंजन सन्धि है। दिक धन अंबर मिलकर यहाँ पर दिगंबर बन रहा है, दिगंबर क्या है, व्यंजन सन्धि है। वाक धन ईस, वाक में देखिए का आ रहा है और ईस में ई, मतलब व्यंजन और स्वर का मिलन हो रहा है और यहाँ पर बन रहा है वागीश, तो वागीश क्या है, व्यंजन सन्धि है। दिक धन दर्शन, दिक में देखिए का क्या है, व्यंजन है, दर्शन में द क्या है, व्यंजन है, तो व्यंजन और व्यंजन का मिलन हो रहा है और यहाँ पर दिग दर्शन बन रहा है, तो दिग दर्शन क्या हो गया, व्यंजन सन्धि हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लास्ट सन्धि है विसर्ग सन्धि। देखिए दोस्तों विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को विसर्ग सन्धि कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मनः धन रथ बराबर मनोरथ, मनोरथ क्या है, विसर्ग सन्धि का उदाहरण है। ऐसे ही अधः धन गति बराबर अधोगति, अधोगति दोस्तों यह भी विसर्ग सन्धि का उदाहरण है। तो विसर्ग का चिन्ह दोस्तों दो बिंदी होता है, इससे आप विसर्ग सन्धि पहचान सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक दोस्तों आपका थ्योरी सेक्शन पूरा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से दोस्तों टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन देखेंगे जो केवल सन्धि से संबंधित हैं और ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, आप लोग इसका आंसर बताने का प्रयास करिए। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को कहते हैं, क्या कहते हैं?
आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। तो देखिए दोस्तों, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को सन्धि कहते हैं। क्या कहते हैं? सन्धि कहते हैं, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दूसरा प्रश्न देखेंगे, सन्धि कितने प्रकार की होती है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, आपको बताया गया था सन्धि कुल तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की होती है, स्वर सन्धि, व्यंजन सन्धि और विसर्ग सन्धि। ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, महेंद्र का सन्धि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, महेंद्र का सन्धि विच्छेद महाधन इंद्र होता है। क्या होता है? महाधन इंद्र होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। महेंद्र दोस्तों यह गुण सन्धि का उदाहरण है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। गुण सन्धि का ट्रिक क्या था? एक मात्रा जहां ऊपर लगी हो, जिसमें एक मात्रा ऊपर लगी हो वह गुण सन्धि होता है। ठीक है, तो डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निहधन कपट निम्न में से कौन सी सन्धि है? निहधन कपट में कौन सी सन्धि है आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन विसर्ग सन्धि। देखिए यहाँ पर विसर्ग का चिन्ह भी लगा हुआ है, इससे आप आसानी से पहचान सकते हैं कि यह विसर्ग सन्धि है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, पुस्तकालय में कौन सी सन्धि है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, पुस्तकालय में दीर्घ सन्धि है। कौन सी सन्धि है? दीर्घ सन्धि है। पुस्तक धन आलय बराबर पुस्तकालय होता है। सन्धि विच्छेद क्या होगा? पुस्तक धन आलय बराबर पुस्तकालय। तो देखिए दोस्तों, बीच में बड़ी मात्रा जब लगी होती है तो वहां पर दीर्घ सन्धि होता है। यहां पर देखिए क में आ की मात्रा लगी है, इसलिए यह दीर्घ सन्धि है और यह ट्रिक है पहचानने का। ठीक है, तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। महोत्सव का सन्धि विच्छेद होगा। महोत्सव का सन्धि विच्छेद क्या होगा आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, यहां पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन महाधन उत्सव। महाधन उत्सव बराबर महोत्सव होता है। यह दोस्तों गुण सन्धि का उदाहरण है। गुण सन्धि का ट्रिक क्या है? एक मात्रा ऊपर हो। यहां पर देखिए हा में ओ की मात्रा लगी है, मतलब एक मात्रा ऊपर लगी है, इसलिए यह गुण सन्धि का उदाहरण है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, अत्युक्ति शब्द में सन्धि है। अत्युक्ति शब्द में कौन सी सन्धि है आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों ए ऑप्शन यण सन्धि। अत्युक्ति शब्द में दोस्तों यण सन्धि है। देखिए दोस्तों ट्रिक क्या है, या व र के पहले आधा अक्षर आता है तो वहां यण सन्धि होता है। यहाँ पर या के पहले आधा ता आया है, इसलिए यह क्या है, यण सन्धि है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। निम्न में विसर्ग सन्धि है।
निम्न में कौन विसर्ग सन्धि है, आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन निष्कर्म। निष्कर्म दोस्तों ये विसर्ग सन्धि का उदाहरण है, इसलिए सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सूर्योदय का सन्धि विच्छेद है। सूर्योदय का सन्धि विच्छेद क्या है? ऑप्शन आपके सामने है। यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन सूर्य धन उदय बराबर सूर्योदय। सूर्योदय में दोस्तों गुण सन्धि है, ठीक है। और बताया गया था जिसमें एक मात्रा ऊपर लगी हो वहां पर गुण सन्धि होता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका यहां पर राइट है, सूर्य धन उदय बराबर सूर्योदय गुण सन्धि का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, निह धन पाप में कौन सी सन्धि है? ऑप्शन आपके सामने है, निह धन पाप में कौन सी सन्धि है, आपको यह बताना है। तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन विसर्ग सन्धि है। देखिए यहां पर विसर्ग का चिन्ह लगा हुआ है, इससे आप आसानी से पहचान सकते हैं। तो ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, सदैव का सन्धि विच्छेद है। आप लोग इसका आंसर जल्दी से बताइए, सदैव का सन्धि विच्छेद क्या है? तो देखिए दोस्तों यहां पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन सदा धन एव। सदा धन एव बराबर सदैव। यह दोस्तों वृद्ध सन्धि का उदाहरण है, इसको ध्यान रखिएगा। जिसमें दो मात्राएं ऊपर लगी होती हैं वह वृद्ध सन्धि का उदाहरण होता है। ट्रिक है, इसको याद रखिएगा। डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जगन्नाथ शब्द कैसे बना? जगन्नाथ शब्द कैसे बना? ऑप्शन आपके सामने है, यहां पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, जगन्नाथ शब्द जगत धननाथ से मिलकर बना है। जगन्नाथ का सन्धि विच्छेद क्या होता है? जगत धन नाथ होता है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। यह दोस्तों व्यंजन सन्धि का उदाहरण है। जगन्नाथ दोस्तों व्यंजन सन्धि का उदाहरण है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अगला प्रश्न है, स्वागत का सन्धि विच्छेद है। स्वागत का सन्धि विच्छेद क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन सुधन आगत बराबर स्वागत होता है। सुधन आगत बराबर स्वागत होता है। स्वागत दोस्तों ये यण सन्धि का उदाहरण है। तो यण सन्धि का ट्रिक क्या है? या वा रा के पहले आधा शब्द आए तो वहां पर यण सन्धि होता है। यहां पर वा के पहले आधा सा आया है इसलिए यण सन्धि है। ट्रिक है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, विद्यार्थी में कौन सी सन्धि है? ऑप्शन आपके सामने है, यहां पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों विद्यार्थी में दीर्घ सन्धि है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। विद्यार्थी का सन्धि विच्छेद दोस्तों विद्याधन अर्थी होता है। क्या होता है? विद्याधन अर्थी होता है। और यह दोस्तों दीर्घ सन्धि का उदाहरण है। ट्रिक क्या है? बीच में बड़ी मात्रा होती है, ठीक है। तो यहाँ पर या में देखेंगे बड़ी मात्रा लगी है, इसलिए यह दीर्घ सन्धि का उदाहरण है।
आगे बढ़ते हैं, लघुर्मी में कौन सी संधि है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, लघुर्मी में दीर्घ स्वर संधि है। क्या है? दीर्घ स्वर संधि है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, लघुर्मी का संधि विच्छेद लघुधन उर्मी होता है। क्या होता है? लघुधन उर्मी होता है, इसलिए यहाँ पर आपका दीर्घ संधि है। और ट्रिक क्या होता है? बीच में बड़ी मात्रा होती है। देखिए बीच में बड़ी मात्रा होती है, बड़े उ की मात्रा लगी है, इसलिए यह क्या है? दीर्घ स्वर संधि है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है इत्यादि। इत्यादि में कौन सी संधि है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, इत्यादि में यण संधि है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, यण संधि। इत्यादि का संधि विच्छेद दोस्तों इति धन आदि होता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और ट्रिक है दोस्तों, या वा रा के पहले आधा अक्षर आए तो वहां पर यण संधि होता है। तो यहाँ पर या के पहले आधा ता आया है, इसलिए यह यण संधि का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं, विद्यार्थी उदाहरण है। विद्यार्थी किस संधि का उदाहरण है? तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है। विद्यार्थी का संधि विच्छेद दोस्तों विद्याधन अर्थी होता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सदैव में कौन सी संधि है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, सदैव में वृद्ध संधि है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। सदैव का संधि विच्छेद दोस्तों सदा धन एव होता है। ध्यान रखिएगा, बीच में दो मात्रा आ जाए तो वहां पर वृद्ध संधि होता है। तो यहाँ पर सदैव में दो मात्राएं लगी हैं द में, इसलिए यह वृद्ध संधि का उदाहरण है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। किस शब्द में गुण संधि है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन देवेंद्र। देवेंद्र में दोस्तों गुण संधि है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। देवेंद्र का संधि विच्छेद दोस्तों देवधन इंद्र होता है। ध्यान रखिएगा, देवधन इंद्र बराबर देवेंद्र होता है। देखिए दोस्तों, जिसमें एक मात्रा ऊपर लगी होती है वह गुण संधि होता है। तो देवेंद्र में एक मात्रा लगी है, इसलिए यह गुण संधि का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रत्येक किस संधि का उदाहरण है? ऑप्शन आपके सामने है, यहां पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, प्रत्येक जो है ये यण संधि का उदाहरण है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। प्रत्येक का संधि विच्छेद दोस्तों प्रतिधन एक होता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। ट्रिक है दोस्तों, या व र के पहले आधा अक्षर आए तो यहाँ पर प्रत्येक में या के पहले आधा ता आ रहा है, इसलिए यह यण संधि का उदाहरण है। तो सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। यहां तक दोस्तों आपका संधि पूरा कंप्लीट हो गया। अब यहां से दोस्तों विलोम शब्द देखेंगे, विलोम शब्द के कुछ महत्वपूर्ण नियम और ट्रिक देखेंगे, फिर उससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न को सॉल्व करेंगे। विलोम से संबंधित टॉप 25 प्रश्नों को इसमें सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को आप लोग पूरा ध्यान से देखते हुए चलिए और लास्ट तक देखिए।
विलोम शब्द किसे कहते हैं दोस्तों? देखिए विलोम शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है उल्टा या फिर विपरीत, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों पहला ट्रिक क्या है, आ उपसर्ग जोड़कर विलोम बनाए जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहां पर आप देखेंगे सभ्य शब्द लिखा गया है, सभ्य का आपसे विलोम पूछेगा तो आ उपसर्ग लगाकर आप असभ्य बता देंगे, ठीक है। सभ्य का विलोम क्या होता है? असभ्य होता है। न्याय का विलोम क्या होता है? अन्याय होता है। न्याय में आ लगा देंगे तो अन्याय बन जाएगा, अन्याय इसका विलोम शब्द हो गया। हिंसा एक शब्द है, हिंसा में आ उपसर्ग लगा देंगे तो अहिंसा हो जाएगा, अहिंसा दोस्तों ये हिंसा का विलोम शब्द हो गया। ऐसे ही लौकिक है, लौकिक में आ उपसर्ग लगा देंगे तो अलौकिक बन जाएगा, अलौकिक क्या है? ये विलोम शब्द है लौकिक का, ठीक है। चलिए दूसरा ट्रिक क्या है, अप उपसर्ग जोड़कर विलोम बनाए जाते हैं। अप उपसर्ग जैसे शब्द है दोस्तों, यस यहां पर लिखा गया है, यस में दोस्तों अप उपसर्ग जोड़ देंगे तो अपयस बन जाएगा। उपसर्ग का मतलब होता है जो शब्दों के प्रारंभ में जुड़ते हैं, ठीक है। तो यस में अप उपसर्ग जुड़ जाएगा तो अपयस बन जाएगा, तो यस का विलोम क्या हो गया यहाँ पर? अपयस हो गया। तो कुछ महत्वपूर्ण शब्द और देख लेते हैं। मान है दोस्तों, मान का विलोम क्या होता है? अपमान होता है। मान में अप उपसर्ग लग गया, अपमान बन गया। कीर्ति का विलोम क्या हो जाएगा? अपकीर्ति हो जाएगा। कीर्ति में क्या करेंगे? अप उपसर्ग लगा देंगे, उसका विलोम बन गया अपकीर्ति, ठीक है। चलिए अगला एग्जाम्पल है दोस्तों उत्कर्ष। उत्कर्ष में अप लगा देंगे तो अपकर्ष बन जाएगा। उत्कर्ष का विलोम क्या होगा? अपकर्ष होगा, ठीक है। चलिए विलोम शब्द पूछा जाता है एग्जाम में। अगला ट्रिक है दोस्तों, अन उपसर्ग जोड़कर विलोम बनाए जाते हैं। जैसे एक शब्द है उत्तरित, उत्तरित का आपसे विलोम पूछता है तो आप बताएंगे अनुत्तरित होगा, ठीक है। उत्तरित में क्या करेंगे? अन उपसर्ग लगा देंगे तो यह इसका विलोम बन जाएगा, उत्तरित का अनुत्तरित। ऐसे ही अभिज्ञ है, अभिज्ञ में दोस्तों अन उपसर्ग लगा देंगे तो अनभिज्ञ हो जाएगा, तो अभिज्ञ का विलोम क्या बन गया? अनभिज्ञ बन गया। अस्तित्व, अस्तित्व में अन उपसर्ग लगा देंगे तो अनस्तित्व हो जाएगा, अस्तित्व का विलोम क्या हो गया? अनस्तित्व हो गया, ठीक है। इसी तरह से कुछ और नियम देख लेते हैं। अगला ट्रिक है दोस्तों, निस, निस और निस उपसर्ग जोड़कर विलोम बनाए जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल लिखा गया है पाप, पाप में दोस्तों निस उपसर्ग जोड़ देंगे तो निष्पाप बन जाएगा, ठीक है। तो पाप का विलोम क्या होता है? निष्पाप होता है। सक्रिय, सक्रिय का विलोम क्या होता है दोस्तों? निष्क्रिय होता है, ठीक है। सशुल्क, सशुल्क का विलोम आपसे पूछे तो इसका विलोम निःशुल्क होता है, ठीक है। इस तरह से आप पहचान सकते हैं। अगला एग्जाम्पल है सचेष्ट, सचेष्ट का विलोम निश्चेष्ट होता है, इसे याद रखिएगा। तो पूरा ध्यान से देखते हुए चलिए, लास्ट में इससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न को सॉल्व करेंगे। अगला ट्रिक है निर उपसर्ग जोड़कर विलोम शब्द बनाए जाते हैं।
जैसे कि एक शब्द है अभिमान। अभिमान का आपसे विलोम शब्द पूछे तो इसमें अभिमान में निर उपसर्ग लगा देंगे तो निरभिमान आपका बन जाएगा। मतलब अभिमान का विलोम क्या होता है? निरभिमान होता है। सापेक्ष का विलोम आपसे पूछा है तो सापेक्ष में आप निर उपसर्ग लगा दीजिए तो क्या हो जाएगा? निरपेक्ष हो जाएगा। तो सापेक्ष का विलोम बन गया निरपेक्ष। आदर का विलोम क्या हो जाएगा? निरादर हो जाएगा। ठीक है, निर उपसर्ग लगाकर। तो इस तरह से आप विलोम शब्द निकाल सकते हैं। आगे है आमिष। आमिष का विलोम दोस्तों निरामिष होता है। ठीक है, आशा का विलोम क्या होता है? निराशा होता है। साकार का विलोम क्या होता है? निराकार होता है। ठीक है, तो इस तरह से आप विलोम शब्द बना सकते हैं। अगला ट्रिक है दोस्तों, बी उपसर्ग जोड़कर विलोम शब्द बनाए जाते हैं। जैसे कि एक शब्द है सम्मुख। सम्मुख में दोस्तों बी उपसर्ग जोड़ देंगे तो विमुख बन जाएगा। तो सम्मुख का विलोम शब्द क्या हो गया? विमुख हो गया। इसको याद रखिएगा। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों राग। राग का विलोम शब्द आपसे पूछे तो इसका विलोम विराग होता है। ठीक है, देश का विलोम पूछे तो देश का विदेश होता है। योजन का पूछे योजन का वियोजन होता है। योग का विलोम वियोग होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा उपसर्ग लग रहा है, बी उपसर्ग लगकर यहाँ पर विलोम शब्द बनाया जा रहा है। अगला ट्रिक है दोस्तों, प्रति उपसर्ग जोड़कर विलोम शब्द बनाए जाते हैं। जैसे कि एक शब्द दिया है वादी। वादी में क्या करेंगे, प्रति उपसर्ग जोड़ देंगे तो इसका विलोम प्रतिवादी बन जाएगा। घात लिखा गया है, घात का विलोम आपसे पूछा जाए तो इसका विलोम प्रतिवाद होता है। घात में क्या करेंगे, प्रति उपसर्ग जोड़ देंगे तो प्रतिवाद बन जाएगा। रूप में प्रति उपसर्ग लगा देंगे तो प्रतिरूप बन जाएगा। रूप का विलोम क्या हो जाएगा, प्रतिरूप हो जाएगा। ठीक है, अगला ट्रिक है दोस्तों, दूर उपसर्ग जोड़कर विलोम शब्द बनाए जाते हैं। जैसे यहाँ पर एक शब्द लिखा है सुबोध। सुबोध का विलोम आपसे पूछे तो सुबोध का दुर्बोध होता है। देखिए सुबोध में आप दुर उपसर्ग लगा देंगे तो दुर्बोध बन जाएगा। ठीक है, अगला एग्जाम्पल है सुव्यवस्थित। सुव्यवस्थित का विलोम दोस्तों दुर्व्यवस्थित होता है। दुर उपसर्ग इसमें लगा देंगे तो दुर्व्यवस्थित बन जाएगा। सज्जन, सज्जन का विलोम दोस्तों दुर्जन होता है, इसको याद रखिएगा। दशा का विलोम दुर्दशा होता है। आशा का विलोम दुराशा होता है। ठीक है, तो आशा में क्या करेंगे, दुर उपसर्ग लगा देंगे तो दुराशा बन जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला ट्रिक है दुस उपसर्ग जोड़कर विलोम शब्द बनाए जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए सत्कर्म लिखा गया है। सत्कर्म का विलोम आपसे पूछेगा तो क्या करेंगे, सत्कर्म में दुस उपसर्ग जोड़ देंगे तो दुष्कर्म बन जाएगा। क्या बन जाएगा, दुष्कर्म। तो सत्कर्म का विलोम दुष्कर्म हो गया। सच्चरित्र का विलोम क्या होता है, दुष्चरित्र होता है। ठीक है, सच्चरित्र में दुस उपसर्ग जोड़ देंगे तो दुष्चरित्र हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से दोस्तों अगला ट्रिक है कु उपसर्ग जोड़कर विलोम शब्द बनाए जाते हैं।
जैसे कि एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर लिखा गया है सुपात्र। सुपात्र में कु उपसर्ग जोड़ देंगे तो कुपात्र बन जाएगा। सुपात्र का विलोम क्या हो जाएगा? कुपात्र हो जाएगा। इसको याद रखिएगा, विलोम शब्द एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। सुपुत्र का विलोम आपसे पूछा जाएगा तो आप बताएंगे कुपुत्र होता है। ठीक है, सुपुत्र में क्या करेंगे? कु उपसर्ग जोड़ देंगे तो कुपुत्र बन जाएगा। चलिए अगला एग्जाम्पल है सुपाच्य। सुपाच्य का विलोम दोस्तों कुपाच्य होता है, इसको याद रखिएगा। सन्मार्ग का विलोम दोस्तों कुमार्ग होता है। ठीक है, सन्मार्ग का विलोम शब्द क्या होता है? कुमार्ग होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला ट्रिक क्या है? लिंग परिवर्तन द्वारा भी विलोम शब्द बनाए जाते हैं। जैसे कि कुछ एग्जाम्पल हैं, राजा। राजा का विलोम पूछेगा तो राजा का लिंग परिवर्तन क्या हो जाएगा? रानी हो जाएगा। राजा का विलोम रानी हो गया। भाई का विलोम पूछेगा तो भाई का बहन होता है, लिंग परिवर्तन। ठीक है, वर का क्या होता है? कन्या होता है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, माता का विलोम पिता होता है, नर का विलोम नारी होता है, लड़का का विलोम लड़की होता है, नौकर का विलोम नौकरानी होता है। तो लिंग परिवर्तन करके भी आप विलोम बना सकते हैं। ठीक है, तो यहां तक दोस्तों आपका थियरी सेक्शन कंप्लीट हो गया। अब यहां से टॉप 25 प्रश्नों को देखेंगे जो केवल विलोम शब्दों से संबंधित हैं। तो सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का आप लोग प्रयास करिएगा। पहला प्रश्न आपके सामने है, आप लोग इसका आंसर बताइए। यहां पर आपका राइट आंसर क्या है? प्रश्न है दोस्तों, मूर्त शब्द का विलोम है। मूर्त शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए दोस्तों, यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन अमूर्त। मूर्त का विलोम शब्द दोस्तों अमूर्त होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका यहां पर राइट हो जाएगा। सम शब्द का विलोम क्या है? सम शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहां पर दोस्तों आपका राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा विषम। सम शब्द का विलोम विषम होता है, इसे याद रखिएगा। सी ऑप्शन आपका यहां पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लोक शब्द का विलोम शब्द क्या है? आप लोग बताइए, लोक शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो देखिए दोस्तों, लोक का विलोम परलोक होता है। क्या होता है? परलोक होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ये सभी प्रश्न दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ऐसे ही प्रश्न आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। सम्मुख शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहां पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन विमुख होता है। सम्मुख का विलोम क्या होता है? विमुख होता है। ए ऑप्शन आपका यहां पर राइट हो जाएगा। वक्ता शब्द का विलोम है। वक्ता शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, वक्ता का विलोम श्रोता होता है, याद रखिएगा, वक्ता का विलोम शब्द श्रोता होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आवृत्त शब्द का विलोम है। आवृत्त शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहां पर दोस्तों आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, अनावृत।
आवृत शब्द का विलोम दोस्तों अनावृत होता है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। उथला शब्द का विलोम है, उथला शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, गहरा। उथला शब्द का विलोम क्या होता है? गहरा होता है। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। स्वर्ग शब्द का विलोम क्या है आप लोग जल्दी से बताइए, स्वर्ग शब्द का विलोम क्या है? तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा, नरक। स्वर्ग शब्द का विलोम नरक होता है, सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। राग शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। ये सभी प्रश्न दोस्तों किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए आप लोग इन सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। राग शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, विराग। राग का विलोम विराग होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सूक्ष्म शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, सूक्ष्म का विलोम स्थूल होता है। क्या होता है? सूक्ष्म का विलोम स्थूल होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्वाधीन शब्द का विलोम है। स्वाधीन शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। यहां पर आपका राइट आंसर सी ऑप्शन है, पराधीन। स्वाधीन शब्द का विलोम दोस्तों पराधीन होता है, इसको याद रखिएगा। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सन्मार्ग शब्द का विलोम है। सन्मार्ग शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहां पर दोस्तों आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, कुमार्ग। सन्मार्ग शब्द का विलोम कुमार्ग होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। घृणा शब्द का विलोम है। घृणा शब्द का विलोम क्या होता है? तो देखिए दोस्तों, घृणा का विलोम प्रेम होता है। क्या होता है? प्रेम होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ऋजु का विलोम है। ऋजु का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा, वक्र। ऋजु का विलोम दोस्तों वक्र होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। आभ्यंतर का विलोम है। आभ्यंतर का विलोम क्या है? तो देखिए दोस्तों, आभ्यंतर का विलोम ए हो जाएगा बाह्य। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। आभ्यंतर का विलोम बाह्य होता है, ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चिरंतन का विलोम है। चिरंतन का विलोम क्या है? ऑप्शन आपके सामने है। यहां पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, चिरंतन का विलोम नश्वर होता है। क्या होता है? नश्वर होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द है। अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द क्या है आपको यह बताना है। तो यहां पर आपका राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, ऐच्छिक। अनिवार्य का विलोम या फिर विपरीतार्थक शब्द दोस्तों ऐच्छिक होता है, इसे याद रखिएगा। प्रतिकूल का विलोम है। प्रतिकूल का विलोम क्या है आपको यह बताना है।
ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए ऑप्शन अनुकूल। प्रतिकूल का विलोम दोस्तों क्या होता है? प्रतिकूल का विलोम दोस्तों अनुकूल होता है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अस्थावर का विलोम शब्द है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, अस्थावर का विलोम जंगम होता है। क्या होता है? जंगम होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, मूक का विलोम शब्द है। मूक का विलोम शब्द क्या है आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, मूक का विलोम वाचाल होता है। क्या होता है? वाचाल होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ग्रस्त का विलोम शब्द है। ग्रस्त का विलोम शब्द क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहां पर आपका राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, मुक्त। ग्रस्त का विलोम क्या होता है? मुक्त होता है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उन्मूलन का विलोम है। उन्मूलन का विलोम क्या है आप लोग बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहां पर आपका राइट आंसर ए ऑप्शन है, रोपण। उन्मूलन का विलोम दोस्तों रोपण होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अर्वाचीन शब्द का विलोम है। अर्वाचीन शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहां पर दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, प्राचीन। अर्वाचीन शब्द का विलोम दोस्तों प्राचीन होता है, इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, विश्लेषण शब्द का विलोम है। विश्लेषण शब्द का विलोम क्या है आपको यह बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, संश्लेषण। विश्लेषण शब्द का विलोम संश्लेषण होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रित का विलोम शब्द है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? रित का विलोम शब्द है। देखिए दोस्तों, रित का विलोम अनृत होता है। क्या होता है? अनृत होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों पर्यायवाची वाक्यांशों के लिए एक शब्द, लिंग, समश्रुत भिन्नार्थक शब्द से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य को देखेंगे। उसके बाद इसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे। उसके बाद अगला टॉपिक शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए। सबसे पहले दोस्तों पर्यायवाची शब्द देखेंगे। देखिए दोस्तों, समान अर्थ रखने वाले शब्द को समानार्थी या फिर पर्यायवाची शब्द कहते हैं, इसको याद रखिएगा। कुछ महत्वपूर्ण पर्यायवाची शब्द देखेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं और उसके बाद उसी से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी सॉल्व करेंगे। पहला है दोस्तों गृह। गृह का पर्यायवाची काफी ज्यादा पूछा जाता है, तो याद रखिएगा घर, सदन, भवन, धाम, निकेतन, आलय और निलय, ये सभी गृह के पर्यायवाची शब्द हैं। प्रश्न पूछ लिया जाता है कि निकेतन किसका पर्यायवाची शब्द है, तो ये घर का पर्यायवाची शब्द है या फिर गृह का पर्यायवाची शब्द है। आलय किसका पर्यायवाची है या आलय का पर्यायवाची शब्द बताइए, तो गृह होता है। ठीक है, ऐसे ही निलय का पूछ ले, निलय का गृह होता है। तो ये सभी दोस्तों गृह के पर्यायवाची शब्द हैं, इनको याद रखिएगा। दूसरा है वृक्ष। वृक्ष का भी काफी ज्यादा पूछा जाता है, तो इसका पर्यायवाची शब्द है तरु, पादप, पेड़, अगम, विटप, द्रुम। ये सभी दोस्तों वृक्ष के पर्यायवाची शब्द हैं, इनको याद रखिएगा। पूछा जाता है विटप किसका पर्यायवाची है, तो ये वृक्ष का पर्यायवाची शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कमल का देखते हैं दोस्तों, काफी ज्यादा पूछा जाता है कमल का पर्यायवाची शब्द। तो देखिए दोस्तों, जलज, सरोज, पंकज, अंबुज, तामरस, सरसिज, सतदल, अरविंद और नलिन, ये सभी क्या हैं, कमल के पर्यायवाची शब्द हैं। पूछ लिया जाता है नलिन किसका पर्यायवाची शब्द है, तो कमल का पर्यायवाची शब्द है। पंकज या सरोज किसका पर्यायवाची शब्द है, तो कमल का पर्यायवाची शब्द है। अगला है दोस्तों आग। आग का पर्यायवाची शब्द होता है जातवेद, हुतासन, कृषाणु, दहन, वायुसखा, पावक, अनल, वैश्वानर। ये सभी आग के पर्यायवाची शब्द हैं। पूछा जाता है वैश्वानर किसका पर्यायवाची शब्द है, तो आग का पर्यायवाची शब्द है, इसको याद रखिएगा। चंद्रहास देखते हैं, चंद्रहास का पर्यायवाची कृपाण, तलवार, अस, करवाल, खड़ग, ये सभी चंद्रहास के पर्यायवाची शब्द हैं, इनको भी याद रखिएगा। और आशय का पर्यायवाची शब्द देखते हैं, सारांश, अर्थ, अभिप्राय, तात्पर्य, ये सभी आशय के पर्यायवाची शब्द हैं। ये सभी दोस्तों एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए ध्यान से आप लोग इन्हें देखते हुए चलिए। फल का पर्यायवाची दोस्तों परिणाम, नतीजा, अंजाम होता है, इसको याद रखिएगा। और सुंदर का पर्यायवाची शब्द चारु होता है, ललित, रम्य, रमणीक, मनोहर, सुहावना और रुचिर, ये सभी सुंदर के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, यमुना का देखते हैं। यमुना का पर्यायवाची शब्द कृष्णा होता है, सूर्य सुता होता है, अर्कजा होता है, कालिंदी होता है, सूर्य तनया होता है, ये सभी यमुना के पर्यायवाची शब्द हैं। और शशांक की बात करते हैं तो शशांक का पर्यायवाची शब्द चांद, चंद्र, शशि, निशाकर, सोम, विधु, ये सभी शशांक के पर्यायवाची शब्द हैं। पूछा जाता है निशाकर किसका पर्यायवाची शब्द है, तो शशांक का पर्यायवाची शब्द है। आगे बढ़ते हैं, इंद्र का देखते हैं। इंद्र के पर्यायवाची शब्द दोस्तों देवराज, पुरहूत, वज्रधर, विडौला, पुरंदर, मधवा, सचीपति, सुरपति, ये सभी इंद्र के पर्यायवाची शब्द हैं। पूछा जाता है विडौला किसका पर्यायवाची शब्द है, तो इंद्र का पर्यायवाची शब्द है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। कामदेव की बात करते हैं तो कामदेव का पर्यायवाची शब्द मार, मदन, अनंग, मन्मथ, रथपति, मयन और मकरध्वज, ये सभी कामदेव के पर्यायवाची शब्द हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। रात की पर्यायवाची दोस्तों तमिस्रा, निशा, रजनी, निशीथ, विभावरी, रैन, ये सभी रात के पर्यायवाची शब्द हैं, इनको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है निशा या फिर रजनी किसका पर्यायवाची है, तो रात का है।
मृगेंद्र की बात करते हैं तो केसरी, नाहर, मृगराज, व्याघ्र, सिंह, वनराज, ये सभी मृगेंद्र के पर्यायवाची शब्द हैं। पूछा जाता है वनराज या सिंह किसका पर्यायवाची है, तो मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द है। आगे बढ़ते हैं, भ्रमर का देखते हैं। भ्रमर के पर्यायवाची मधुकर, अली, षटपद, भृंग, मधुराज, मधुभक्षी, ये सभी भ्रमर के पर्यायवाची शब्द हैं, इनको याद रखिएगा, ये सभी एग्जाम में पूछे गए हैं। मछली का देखते हैं, मत्स्य, मीन, सफरी, झस, जल जीवन, जल तोरी, ये सभी मछली के पर्यायवाची शब्द हैं, याद रखिएगा। मीन, सफरी किसका पर्यायवाची शब्द है? मछली का पर्यायवाची शब्द है। लहर का देखते हैं तो तरंग, विचि, हिलोर, उर्मी, ये सभी लहर के पर्यायवाची शब्द हैं, इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। देवता का देखते हैं, देवता का देव, अमर, सुर, निर्जर, त्रिदश, अमर्त्य और अजर, ये सभी देवता के पर्यायवाची शब्द हैं। बगीचा, बगीचा का पर्यायवाची शब्द आराम, वाटिका, उपवन, उद्यान, बाग, फुलवारी और निकुंज होता है। पूछा जाता है वाटिका या उपवन किसका पर्यायवाची शब्द है, तो बगीचा का है, इसको याद रखिएगा। समुद्र का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यह पूछा जाता है। समुद्र का पर्यायवाची पयोधि होता है, जलधि, वारिधि, पयोनिधि, नीरनिधि, रत्नाकर, अर्णव, ये सभी समुद्र के पर्यायवाची शब्द हैं, याद रखिएगा। जलधि और वारिधि ये किसका पर्यायवाची है? समुद्र का है। आगे बढ़ते हैं, सरस्वती का देखते हैं तो भारती, वीणापाणि, महाश्वेता, वागेश्वरी, शारदा, ये सभी सरस्वती के पर्यायवाची शब्द हैं, इनको याद रखिएगा। अब यहाँ से दोस्तों वाक्यांशों के लिए एक शब्द देखेंगे, इसे भी आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए, यह भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे संबंधित प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है। जिसका कोई शत्रु पैदा ही नहीं हुआ हो उसे अजात शत्रु कहते हैं, याद रखिएगा। जिसका कोई शत्रु पैदा ही नहीं हुआ है उसे अजात शत्रु कहते हैं। और जिसका उपचार ना हो सके उसके लिए एक शब्द असाध्य होता है। क्या होता है? असाध्य होता है। और मोक्ष की कामना करने वाले के लिए एक शब्द मुमुक्षु है। सभी पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए। वीर पुत्र को जन्म देने वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द वीर प्रसु है। क्या है? वीर प्रसु है। अगला देखेंगे, शक्तिशाली, दयालु, शांत, धीर और योद्धा नायक के लिए एक शब्द धीरोदात्त है। क्या है? धीरोदात्त है, इसको याद रखिएगा। जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसके लिए एक शब्द अप्रमेय होता है। क्या होता है? अप्रमेय होता है। वह नायिका जो अपने पति के परदेश में होने के कारण दुखी हो उसके लिए एक शब्द वियोगिनी है। वियोगिनी याद रखिएगा। और वन में लगने वाली आग के लिए एक शब्द दावाग्नि है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। पति युक्ता स्त्री को क्या कहते हैं? सधवा कहते हैं। और झगड़ा लगाने वाला मनुष्य नारद कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
महल के भीतर भाग को अंतःपुर के नाम से जाना जाता है, इसको याद रखिएगा। और इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, उसके लिए एक शब्द जीतेंद्रिय है। इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, उसके लिए एक शब्द क्या है? जीतेंद्रिय है। जिसे जीता ना जा सके उसे अजेय कहते हैं, इंपॉर्टेंट है। और जो क्षीण अथवा क्षय ना हो सके उसे अक्षय कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो सब कुछ जानता हो उसे क्या कहते हैं? सर्वज्ञ कहते हैं। और जिसके सिर पर चंद्र हो उसे चंद्रशेखर कहते हैं। ध्यान से देखते हुए चलिए, इसी से रिलेटेड प्रश्न आगे देखने को मिलेगा। जो युद्ध करने का इच्छुक हो उसे युयुत्सु कहते हैं और जिसकी आशा ना की गई हो उसे अप्रत्याशित कहते हैं। अगला पॉइंट है, जो बात लोगों से सुनी गई हो उसे किंवदंती कहते हैं और जो तत्काल उत्तर दे सके उसे प्रत्युत्पन्नमति कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, जिसके पास कुछ ना हो उसे क्या कहते हैं? अकिंचन कहते हैं। और मोक्ष की इच्छा रखने वाले को मुमुक्षु कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से दोस्तों लिंग से संबंधित देखेंगे, यह भी आपके सिलेबस में दिया गया है, इसलिए आप लोग इसे ध्यान से देखते हुए चलिए। देखिए दोस्तों, हिंदी व्याकरण में संज्ञा के जिस रूप में व्यक्ति या वस्तु की जाति का बोध होता है उसे हम लिंग कहते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। और विभिन्न भाषाओं में लिंग को तीन भागों में बांटा गया है, एक है पुल्लिंग, दूसरा स्त्रीलिंग और तीसरा है नपुंसक लिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण लिंग से संबंधित तथ्य देख लेते हैं। आयुष्मान का स्त्रीलिंग क्या होता है पूछा जाता है, तो आयुष्मान का स्त्रीलिंग दोस्तों आयुष्मती होता है, याद रखिएगा। बुढ़ापा क्या है? बुढ़ापा एक पुल्लिंग शब्द है, पूछा जाता है, इसको याद रखिएगा। अहिंसा क्या है? पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है? तो इसका जवाब है यह एक पुल्लिंग शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेहतरानी का पुल्लिंग क्या होता है? मेहतर होता है, इसको याद रखिएगा। और चंद्रमा एक पुल्लिंग शब्द है, इसको याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। सरकार कैसा शब्द है? सरकार एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसको याद रखिएगा। और कवि का स्त्रीलिंग काफी पूछा जाता है, कवि का स्त्रीलिंग दोस्तों कवयित्री होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। बड़प्पन क्या है? बड़प्पन एक पुल्लिंग शब्द है, इसको याद रखिएगा। जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में दोस्तों न, आव, पन, व, प होता है वहां पुल्लिंग शब्द होता है। उदाहरण के लिए गाना, आना, बहाव, बड़प्पन, बढ़ावा, बुढ़ापा, ये सभी क्या हैं? पुल्लिंग शब्द हैं, इनको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, सारस क्या है? सारस एक पुल्लिंग शब्द है, इसको याद रखिएगा, पूछा जाता है सारस पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है, तो पुल्लिंग शब्द है। बनावट क्या है? बनावट एक स्त्रीलिंग शब्द है, इंपॉर्टेंट है। मजा एक पुल्लिंग शब्द है और दारा एक पुल्लिंग शब्द है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। व्यय, व्यय क्या है? पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है? तो व्यय एक पुल्लिंग शब्द है, इसको याद रखिएगा। और दही एक पुल्लिंग शब्द है, इसे भी याद रखिएगा।
और नकल क्या है? नकल एक स्त्रीलिंग शब्द है और सूची पत्र एक पुल्लिंग शब्द है। ये सभी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए। ऋतु, ऋतु एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसको याद रखिएगा, पूछा जाता है ऋतु पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है, तो स्त्रीलिंग है। संध्या क्या है? यह भी एक स्त्रीलिंग शब्द है। और झुरमुट क्या है? यह एक पुल्लिंग शब्द है। और मृत्यु एक स्त्रीलिंग शब्द है। सभी पॉइंट ध्यान से देखते हुए चलिए। दिन क्या है? दिन एक पुल्लिंग शब्द है। आगे बढ़ते हैं, पानी पूछा जाता है कैसा शब्द है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, तो इसका जवाब है पानी एक पुल्लिंग शब्द है। और ऋषि का स्त्रीलिंग दोस्तों ऋषिका होता है, याद रखिएगा, पूछा जाता है ऋषि का स्त्रीलिंग क्या है, तो ऋषिका होता है। यहां से दोस्तों समश्रुत भिन्नार्थक शब्द देखेंगे, इसके बाद टॉप सिक्सटी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, तो ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए। देखिए दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण अनेकार्थी शब्द देख लेते हैं, जैसे कि जल, प्राण तथा पुत्र, ये जीवन के अनेकार्थी शब्द हैं, इनको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। मूक का अनेकार्थी शब्द दोस्तों चुप, विवश, गूंगा और अवाक होता है, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है नग के अनेकार्थी शब्द पर्वत, सूर्य, सर्प और वृक्ष होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भीड़ एक समूहार्थक शब्द है, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, पावक, अनल और कृषाणु तीनों का अर्थ अग्नि होता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। पावक या अनल का अर्थ क्या होता है? अग्नि होता है। अर्घ्य, अर्घ्य का अर्थ दोस्तों बहुमूल्य होता है और अर्घ का अर्थ अंजुलि भर जल देना होता है, दोनों याद रखिएगा। अर्जन का अर्थ कमाना होता है और अम्ब का अर्थ माता होता है और अम्ब का अर्थ क्या होता है? जल होता है, ध्यान रखिएगा, अम्ब का अर्थ माता और अम्ब का अर्थ जल। नेक्स्ट है असाध्य, असाध्य का अर्थ कठिन होता है और असाधु का अर्थ दुष्ट पुरुष होता है। अरक का अर्थ रस होता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है अर्क का अर्थ सूर्य होता है और कटक का अर्थ सेना होता है और कटु का अर्थ क्या होता है? कड़वा होता है, दोनों याद रखिएगा। शस्त्र का अर्थ हथियार होता है और शास्त्र का अर्थ क्या होता है? धर्म ग्रंथ होता है। नेक्स्ट है सीसा का अर्थ एक धातु है और दूसरे सीसा का अर्थ कांच होता है, दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट है सुत का अर्थ बेटा होता है और सूत का अर्थ क्या होता है? रुई का धागा होता है। यहां तक दोस्तों आपका थ्योरी सेक्शन पूरा कंप्लीट हो गया। अब यहां से टॉप 60 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो केवल पर्यायवाची वाक्यांशों के लिए एक शब्द, लिंग, समश्रुत भिन्नार्थक शब्द से ही संबंधित हैं। तो ध्यान से आप लोग सभी प्रश्नों को देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। पहला प्रश्न आपके सामने है, गेह शब्द का पर्यायवाची है क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन गृह। गेह शब्द का पर्यायवाची गृह होता है, इसको याद रखिएगा। गेह के और भी पर्यायवाची शब्द होते हैं जैसे घर, निकेतन, भवन, आवास और धाम, ये सभी गेह के पर्यायवाची शब्द है। गर्दभ की बात करते हैं तो यह गधा का पर्यायवाची शब्द है। व्योम की बात करते हैं तो यह आकाश का पर्यायवाची शब्द है। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। वृक्ष शब्द का पर्यायवाची है, ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, वृक्ष शब्द का पर्यायवाची पादप होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। वृक्ष के और भी पर्यायवाची शब्द होते हैं जैसे कि तरु, द्रुम, विटप, अगम, पेड़, ये सभी वृक्ष के पर्यायवाची शब्द हैं। प्रसून की बात करते हैं, प्रसून फूल का पर्यायवाची है, इसको याद रखिएगा। किंकर की बात करते हैं, यह दास का पर्यायवाची शब्द है। हेम की बात करते हैं, यह सोना का पर्यायवाची शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। कमल शब्द का पर्यायवाची है, ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहां पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहां पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, तामरस। कमल शब्द का पर्यायवाची तामरस होता है, ए ऑप्शन आपका राइट है। कमल के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि सरोज, जलज, अब्ज, पंकज, शतदल, अंबुज, नलिन, ये सभी दोस्तों कमल के पर्यायवाची शब्द हैं। और रसाल की बात करते हैं, रसाल दोस्तों आम का पर्यायवाची शब्द है और अंबु ये जल का पर्यायवाची शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, आग शब्द का पर्यायवाची है, ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, वैश्वानर। आग शब्द का पर्यायवाची वैश्वानर है, बी ऑप्शन आपका राइट है। आग के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि अनल, पावक, वायु सखा, दहन, कृषाण, हुतासन, ये सभी आग के पर्यायवाची शब्द हैं। पुंडरीक की बात करते हैं, पुंडरीक कमल का पर्यायवाची शब्द है। और सैंधव की बात करते हैं, यह घोड़ा का पर्यायवाची शब्द है। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। चंद्रहास शब्द का पर्यायवाची है, ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, करवाल। चंद्रहास शब्द का पर्यायवाची करवाल है, डी ऑप्शन आपका राइट है। चंद्रहास के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि तलवार, खड़ग, असी, कृपाण, ये सभी चंद्रहास के पर्यायवाची शब्द हैं। मनमथ की बात करते हैं तो मनमथ कामदेव का पर्यायवाची शब्द है, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आशय शब्द का पर्यायवाची है, ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, तात्पर्य। आशय शब्द का पर्यायवाची तात्पर्य होता है। आशय के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि अभिप्राय होता है, मतलब होता है, अर्थ होता है, सारांश होता है, ये सभी आशय के पर्यायवाची शब्द हैं। आहार की बात करते हैं तो आहार दोस्तों ये भोजन का पर्यायवाची शब्द है और अपरिहार की बात करते हैं तो यह अनिवार्य का पर्यायवाची शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, फल का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन परिणाम। फल का पर्यायवाची क्या होता है? परिणाम होता है। फल के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि नतीजा और अंजाम, ये सभी फल के पर्यायवाची शब्द हैं। फरेब की बात करते हैं तो फरेब ये छल का पर्यायवाची शब्द है और फड़ी की बात करते हैं तो यह सर्प का पर्यायवाची शब्द है और फिराक की बात करते हैं तो यह चिंता का पर्यायवाची शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सुंदर शब्द का पर्यायवाची है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन चारू। सुंदर शब्द का पर्यायवाची चारू है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। सुंदर के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि रुचिर, रम्य, सुहावना, मनोहर, ये सभी सुंदर के पर्यायवाची शब्द हैं, इनको याद रखिएगा। और बात करेंगे केसी की। केसी दोस्तों ये सिंह का पर्यायवाची शब्द है और अम्बुद की बात करते हैं तो यह बादल का पर्यायवाची शब्द है और पुष्कर तालाब का पर्यायवाची शब्द है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, यमुना शब्द का पर्यायवाची है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन अर्कजा। यमुना शब्द का पर्यायवाची अर्कजा होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। यमुना के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि सूर्यसुता, सूर्यतनया, कालिंदी और कृष्णा, ये सभी यमुना के पर्यायवाची शब्द हैं। क्लेश की बात करते हैं, क्लेश दोस्तों ये कष्ट का पर्यायवाची शब्द है। और पुष्कर की बात करते हैं तो यह तालाब का पर्यायवाची शब्द है। और तरंगिणी की बात करते हैं तो यह नदी का पर्यायवाची शब्द है। आगे बढ़ते हैं, शशांक शब्द का पर्यायवाची है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन चंद्रमा। शशांक शब्द का पर्यायवाची चंद्रमा होता है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, विडौला पर्यायवाची शब्द है। विडौला किसका पर्यायवाची शब्द है, आप लोग बताइए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन इंद्र का। विडौला इंद्र का पर्यायवाची शब्द है, इसको याद रखिएगा। इंद्र के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि कौशिक, देवराज, पुरुहूत, वज्रधर, ये सभी इंद्र के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मार शब्द पर्यायवाची है, यह किसका पर्यायवाची शब्द है, आपको बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन अनंग का। मार शब्द अनंग का पर्यायवाची शब्द है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से एक रात का पर्यायवाची है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन तमिस्रा। तमिस्रा दोस्तों रात का पर्यायवाची शब्द है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। बात करेंगे रत्नगर्भा, अचला और धरित्री, ये तीनों दोस्तों पृथ्वी के पर्यायवाची शब्द हैं, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन केसरी। केसरी दोस्तों ये मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। बात करेंगे कुरंग की। कुरंग दोस्तों ये हिरन का पर्यायवाची शब्द है और भुजंग सांप का पर्यायवाची शब्द है और तुरंग घोड़ा का पर्यायवाची शब्द है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। इनमें से एक शब्द मछली का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा नहीं है आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन जलोदरी। जलोदरी ये मछली का पर्यायवाची नहीं है, शेष सभी मत्स्य, मीन, सफरी ये तीनों मछली के पर्यायवाची शब्द हैं, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, इनमें से एक लहर का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन दुकुल। दुकुल दोस्तों ये लहर का पर्यायवाची नहीं है, यह वस्त्र का पर्यायवाची शब्द है, इसे याद रखिएगा। शेष सभी लहर के पर्यायवाची शब्द हैं। आगे बढ़ते हैं, इनमें से एक शब्द देवता का पर्याय है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन विबुध। विबुध दोस्तों यह देवता का पर्याय है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बगीचा का पर्यायवाची है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन आराम। बगीचा का पर्यायवाची आराम है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। बगीचा के और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि वाटिका, उपवन, उद्यान, बाग, फुलवारी, ये सभी बगीचा के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। निम्न में से कौन सा शब्द समुद्र का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन जलद। जलद दोस्तों समुद्र का पर्यायवाची नहीं है बल्कि बादल का पर्यायवाची है। शेष सभी पयोधि, जलधि और वारिधि ये सभी समुद्र के पर्यायवाची शब्द हैं। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, जिसका शत्रु पैदा ना हुआ हो उसके लिए एक शब्द क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन अजात शत्रु। जिसका शत्रु पैदा ना हुआ हो उसके लिए एक शब्द अजात शत्रु होता है। और ध्यान रखिएगा शत्रु से रहित व्यक्ति के लिए एक शब्द शत्रुहीन और निशत्रु होता है, इसे भी याद रखिएगा। और जो शत्रु ना हो उसे अशत्रु कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, जिसका उपचार ना हो सके उसके लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन असाध्य। जिसका उपचार ना हो सके उसके लिए एक शब्द असाध्य होता है, इसे याद रखिएगा। और जिसकी सहायता कठिनाई से किया जा सके उसके लिए एक शब्द दुस्सहाय होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और जिसका उपचार श्रम से हो सके उसके लिए एक शब्द श्रम साध्य होता है और साधन से रहित के लिए एक शब्द साधनहीन होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोक्ष की कामना करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, मोक्ष की कामना करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द मुमुक्षु है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वीरपुत्र को जन्म देने वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? आप लोग जल्दी से बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन वीर प्रसु। वीर पुत्र को जन्म देने वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द वीर प्रसु है, इसे ध्यान रखिएगा। और वीर स्त्री के लिए एक शब्द वीरांगना होता है और पुत्र को जन्म देने वाली के लिए एक शब्द पुत्रवती होता है और वीर बहू के लिए एक शब्द वीर बहुरी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शक्तिशाली, दयालु, शांत, धीर और योद्धा नायक के लिए एक शब्द क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन धीरोदात्त। शक्तिशाली, दयालु, शांत, धीर और योद्धा नायक के लिए एक शब्द धीरोदात्त है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। ध्यान रखिएगा, सूरवीर किंतु अभिमानी नायक के लिए एक शब्द धीरोद्धत होता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और सूरवीर किंतु ललित कलाओं का प्रेमी नायक के लिए एक शब्द धीर ललित होता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसके लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन अपरिमेय। जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसके लिए एक शब्द अपरिमेय होता है और जिसे प्रमाणों से सिद्ध ना किया गया हो उसके लिए एक शब्द अप्रमाणित होता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और जो मापा ना जा सके के लिए एक शब्द अपरिमित होता है या अपरिमेय होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वह नायिका जो अपने पति के परदेश में होने के कारण दुखी हो वह है, उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन वियोगिनी। वह नायिका जो अपने पति के परदेश में होने के कारण दुखी हो उसे वियोगिनी कहा जाता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। और ध्यान रखिएगा, जिस स्त्री का पति विदेश चला गया हो उसके लिए एक शब्द प्रोषित पतिका होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और विरह में जलने वाली स्त्री के लिए एक शब्द विरह विदग्धा होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और वह स्त्री जिसका पति रात में दूसरी स्त्री के पास रहकर प्रातः आया हो उसके लिए एक शब्द खंडिता होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, वन में लगने वाली आग के लिए एक शब्द है। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग जल्दी से बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन दावाग्नि। वन में लगने वाली आग के लिए एक शब्द दावाग्नि होता है, इसे ध्यान रखिएगा। और समुद्र में लगने वाली आग के लिए एक शब्द बड़वाग्नि होता है। और ध्यान रखिएगा, विरह की आग के लिए एक शब्द विरहाग्नि होता है, इसे भी ध्यान रखिएगा। और पेट की आग के लिए एक शब्द जठराग्नि होता है। आगे बढ़ते हैं, पतियुक्ता स्त्री को एक शब्द में कहते हैं, क्या कहते हैं आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन सधवा। पतियुक्ता स्त्री को एक शब्द में सधवा कहते हैं, सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, झगड़ा लगाने वाला मनुष्य एक शब्द में कहा जाता है, क्या कहा जाता है आप लोग जल्दी से बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन नारद। झगड़ा लगाने वाला मनुष्य नारद कहा जाता है, डी ऑप्शन आपका राइट है। और रहस्य या भेद बताने वाले को विभीषण कहते हैं, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और चाल चलने वाले को शकुनी कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, महल के भीतरी भाग को किस शब्द में जानते हैं? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग जल्दी से बताइए। तो देखिए दोस्तों, महल के भीतरी भाग को अंतःपुर के नाम से जानते हैं, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, उसके लिए एक शब्द क्या है आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन जितेंद्रिय। इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, उसके लिए एक शब्द जितेंद्रिय होता है, बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए एक शब्द असाध्य होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। और ध्यान रखिएगा, जिसके पास साधन ना हो उसे साधनहीन कहते हैं। और ध्यान रखिएगा, जो श्रम द्वारा साधा गया हो उसे श्रम साध्य कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जिसे जीता ना जा सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन अजय। जिसे जीता ना जा सके उसके लिए एक शब्द अजय होता है, इसे ध्यान रखिएगा। और जिसे जाना ना जा सके उसे अज्ञेय कहते हैं, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और जिसे कठिनता से जीता जा सके उसे दुर्जेय कहते हैं। और ध्यान रखिएगा, जिसे पराजित ना किया जा सके उसे अपराजेय कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। जो छीड़ ना हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन अक्षय। जो क्षीण अथवा क्षय ना हो सके उसे अक्षय कहते हैं, और जो मिट ना सके उसे दोस्तों अमिट कहते हैं, इसे भी ध्यान रखिएगा। और जिसका अंत ना हो सके उसे अनंत कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जो सब कुछ जानता है उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या है? आप लोग जल्दी से बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। और भूत, वर्तमान तथा भविष्य तीनों कालों को जानने वाला त्रिकालज्ञ कहलाता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और जिसने ज्ञान प्राप्त किया हो उसे ज्ञानी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिसके सिर पर चंद्र हो उसके लिए उपयुक्त शब्द है। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, जिसके सिर पर चंद्र हो उसे चंद्रशेखर कहते हैं, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। और जो चक्र को धारण करता है उसे चक्रधर कहते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। और चंद्रमा की वह स्थिति जब उस पर पृथ्वी की छाया पड़ने से उसका कुछ या सारा भाग दिखाई नहीं देता, उसे हम चंद्र ग्रहण कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। आयुष्मान का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? आपको यह बताना है, आप लोग जल्दी से बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन आयुष्मती। आयुष्मान का स्त्रीलिंग आयुष्मती होता है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द पुल्लिंग है? आपको यह बताना है, ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है, बुढ़ापा क्या है? एक पुल्लिंग शब्द है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द की पहचान करें। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन अहिंसा। अहिंसा एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसे ध्यान रखिएगा। शेष सभी पुल्लिंग है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेहतरानी का पुल्लिंग है। मेहतरानी का पुल्लिंग क्या है, जल्दी से आप लोग बताइए। तो देखिए दोस्तों, मेहतरानी का पुल्लिंग मेहतर होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, पुल्लिंग शब्द कौन सा है, आपको यह बताना है, जल्दी से आप लोग बताइए, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन चंद्रमा। चंद्रमा एक पुल्लिंग शब्द है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। शेष सभी स्त्रीलिंग शब्द है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से स्त्रीलिंग की पहचान करें। यहाँ पर कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है, आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन सरकार। सरकार एक स्त्रीलिंग शब्द है और शेष सभी पुल्लिंग शब्द है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, कवि का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन कवयित्री। कवि का स्त्रीलिंग दोस्तों कवयित्री होता है, सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, इनमें से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन बड़प्पन। बड़प्पन क्या है? एक पुल्लिंग शब्द है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द कौन सा है, आपको यह बताना है।
जल्दी से आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन सारस। सारस क्या है? एक पुल्लिंग शब्द है और शेष सभी दोस्तों स्त्रीलिंग शब्द है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन पुल्लिंग नहीं है? आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन बनावट। बनावट एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसे ध्यान रखिएगा, शेष सभी पुल्लिंग शब्द है। अगला प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। निम्न में कौन सा पुल्लिंग शब्द है, आपको यह बताना है। ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन दारा। दारा एक पुल्लिंग शब्द है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है, आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन व्यय। व्यय एक पुल्लिंग शब्द है, इसे याद रखिएगा। और शेष सभी यहाँ पर जो लिखे हैं ये सभी स्त्रीलिंग शब्द हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, लिंग की दृष्टि से दही क्या है, आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन पुल्लिंग। दही क्या है? एक पुल्लिंग शब्द है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में स्त्रीलिंग शब्द है। यहाँ पर दोस्तों स्त्रीलिंग शब्द होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर रत्न, मोती और बचपन ये तीनों क्या हैं? ये तीनों पुल्लिंग शब्द हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सी ऑप्शन जो है नकल क्या है? ये स्त्रीलिंग शब्द है, इसे याद रखिएगा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है। निम्न में कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? तो सी नकल जो है ये एक स्त्रीलिंग शब्द है, शेष सभी पुल्लिंग शब्द है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन सूची पत्र। सूची पत्र एक पुल्लिंग शब्द है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। और किताब, गंगा और संसद ये सभी स्त्रीलिंग शब्द हैं, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन ऋतु। ऋतु एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। शेष सभी पंडित, हंस और आचार्य ये सभी पुल्लिंग शब्द हैं, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द को चुनिए। ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन संध्या। संध्या एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। धुआं, भत्ता और धावा ये सभी पुल्लिंग शब्द हैं, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ऋषि का स्त्रीलिंग क्या है आपको यह बताना है।
ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन ऋषिका। ऋषि का स्त्रीलिंग ऋषिका होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। भिन्नार्थक शब्द का चयन कीजिए, चारों में कौन सा भिन्नार्थक शब्द है आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन अनिल। अनिल एक भिन्नार्थक शब्द है क्योंकि अनिल का अर्थ वायु होता है। शेष सभी पावक, अनल और कृषाणु, इन तीनों का अर्थ अग्नि होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, समूहार्थक शब्द चिन्हित कीजिए। इसमें से कौन सा समूहार्थक शब्द है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन भीड़। भीड़ एक समूहार्थक शब्द है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नग का अनेकार्थक शब्द नहीं है, कौन सा शब्द नग का अनेकार्थक शब्द नहीं है आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन हाथी। हाथी दोस्तों ये नग का अनेकार्थक शब्द नहीं है। नग के अनेकार्थी शब्द दोस्तों पर्वत, सूर्य और सर्प होते हैं, इन्हें आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, इनमें मूक का अनेकार्थक शब्द कौन सा नहीं है आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन शांत। शांत दोस्तों ये मूक का अनेकार्थक शब्द नहीं है। यहाँ पर दोस्तों गूंगा, चुप और विवश ये सभी मूक के अनेकार्थी शब्द हैं, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जल, प्राण, पुत्र किस शब्द का अनेकार्थी है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन जीवन। जल, प्राण, पुत्र ये सभी जीवन के अनेकार्थी शब्द हैं, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, जो किए हुए उपकार को नहीं मानता उसके लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, जो किए हुए उपकार को नहीं मानता उसके लिए एक शब्द कृतघ्न होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। और जिसमें धैर्य ना हो उसे अधीर कहते हैं, जिसकी आशा ना की गई हो उसे अप्रत्याशित कहते हैं, और जिस पर अनुग्रह किया गया हो उसे अनुग्रहित कहते हैं। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है। अब यहाँ से दोस्तों मुहावरे एवं लोकोक्तियां, सामान्य शुद्धियां, लेखक और रचनाओं से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य को देखेंगे। उसके बाद इसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो इसे भी आप लोग ध्यान से देखिए क्योंकि यह भी आपके सिलेबस में दिया गया है।
तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए। सबसे पहले मुहावरे एवं लोकोक्तियां देखेंगे। देखिए दोस्तों, मुहावरा किसे कहते हैं? सामान्य अर्थ का बोध ना कराकर विशेष अथवा विलक्षण अर्थ का बोध कराने वाले पदबंध को ही मुहावरा कहते हैं। ध्यान रखिएगा, मुहावरा अपूर्ण वाक्य होता है, किंतु वाक्य में प्रयोग करते ही यह वाक्य का अभिन्न अंग बन जाता है। ठीक है, तो मुहावरा किसे कहते हैं? सामान्य अर्थ का बोध न कराकर विशेष अथवा विलक्षण अर्थ का बोध कराने वाले पदबंध को ही मुहावरा कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, लोकोक्तियां किसे कहते हैं? देखिए दोस्तों, लोकोक्ति शब्द लोकधन उक्ति शब्दों से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है लोक में प्रचलित उक्ति या कथन। लोक में प्रचलित उक्ति या कथन। जब कोई पूरा कथन किसी प्रसंग विशेष में उद्धत किया जाता है तो उसे लोकोक्ति कहते हैं, इसे याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, लोकोक्ति अपने आप में पूरा वाक्य होता है और मुहावरा जो होता है वह वाक्यांश होता है, इसे ध्यान रखिएगा। आगे दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण मुहावरे एवं लोकोक्तियां देखेंगे जो एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। पहला है, सिर से पानी गुजर जाना मुहावरे का अर्थ होता है सहनशीलता की सीमा टूट जाना। और दूसरा है आंखों का तारा होना, इसका अर्थ होता है बहुत प्रिय होना। ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए, आगे इसी से रिलेटेड प्रश्न देखने को मिलेगा। बाल की खाल निकालना, इसका अर्थ होता है बहुत छानबीन करना। ठीक है, आगे है दोस्तों, आसमान पर दिए जलाना मतलब वीरता या साहस का कार्य करना। अगला पॉइंट है वेद वाक्य मानना। वेद वाक्य मानना का मतलब होता है प्रमाणित वाक्य को मानना। आगे है दोस्तों, उड़ती चिड़िया पहचानना, इसका अर्थ होता है रहस्य की बात तत्काल जानना। उड़ती चिड़िया पहचानना का मतलब क्या है? रहस्य की बात तत्काल जानना। नेक्स्ट है गुरु कीजै जान पानी पीजै छान, इसका मतलब होता है जानकारी प्राप्त कर ही कोई काम करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, छप्पर पर फूस नहीं डेवढ़ी पर नाच। छप्पर पर फूस नहीं डेवढ़ी पर नाच, इसका अर्थ होता है दिखावटी ठाट बाट पर वास्तविकता कुछ नहीं। नेक्स्ट देखेंगे, गए थे रोजा छुड़ाने गले नमाज पड़ी, इसका अर्थ होता है सुख प्राप्ति के लिए प्रयास में दुख का पीछे पड़ जाना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आंखों में गड़ना। आंखों में गड़ना, इसका अर्थ होता है वस्तु को पाने की उत्कृष्ट लालसा करना। इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है, ऐसा प्रश्न पूछा जाता है तो इसका जवाब है वांछित कार्य को छोड़कर अन्य कार्य में लग जाना। नेक्स्ट है उठ जाना मुहावरे का अर्थ होता है मर जाना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है उठा न रखना का तात्पर्य है, उठा न रखना का तात्पर्य है कोई कसर ना रखना, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, एक आंख से देखना का अर्थ होता है समान भाव से देखना। सभी पॉइंट ध्यान से देखते हुए चलिए। एक लाठी से सबको हाँकना का अर्थ होता है सभी के लिए समान नीति अपनाना और खरी खरी सुनाना का अर्थ होता है साफ साफ कहना। चलिए आगे बढ़ते हैं। खरी खोटी सुनाना का अर्थ होता है भला बुरा कहना, इसे भी याद रखिएगा। यह मुंह और मसूर की दाल का अर्थ होता है अपनी अवकाश से बढ़कर बात करना। पूछा जाता है यह मुंह और मसूर की दाल का क्या अर्थ होता है, तो इसका अर्थ होता है अपनी अवकाश से बढ़कर बात करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तन पर नहीं लगता पान खाए अलबत्ता का अर्थ होता है झूठी रईसी दिखाना। क्या होता है? झूठी रईसी दिखाना। नेकी नौ कोस बदी सौ कोस का अर्थ होता है बुराई का प्रसार अच्छाई की तुलना में दूर तक और ज्यादा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गंगा नहाना मुहावरे का अर्थ होता है कठिन कार्य पूर्ण करना। नेक्स्ट है, न तीन में न तेरह में, इसका अर्थ होता है जो किसी गणना में न हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। उतर गई लोई तो क्या करेगा कोई, इसका अर्थ होता है प्रतिष्ठा चले जाने पर कोई क्या बिगाड़ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी पॉइंट ध्यान से देखते हुए चलिए। आदमी बनना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? आदमी बनना मुहावरे का अर्थ होता है अच्छा व्यवहार सीखना। नेक्स्ट है, आंख खुलना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है ज्ञान होना। आंख खुलने का मतलब ज्ञान होना। नेकी कर दरिया में डाल लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है उपकार करके उपकार की बात भूल जाना। चलिए आगे बढ़ते हैं। चिराग तले अंधेरा लोकोक्ति का अर्थ होता है निकट के दोष को ना देख पाना। आगे बढ़ते हैं। आसमान से गिरा खजूर पर अटका लोकोक्ति का अर्थ होता है एक नई मुसीबत में पड़ना, एक नई मुसीबत में पड़ना। आगे बढ़ते हैं। किनारे लगना मुहावरे का अर्थ होता है किसी कार्य का समाप्त होना। क्या होता है? किसी कार्य का समाप्त होना। सभी पॉइंट ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आंसू पीकर रह जाना मुहावरे का सही अर्थ होता है चुपचाप दुख सह लेना। नेक्स्ट है, किताब का कीड़ा होना का अर्थ होता है बहुत अधिक पढ़ने वाला। जो बहुत अधिक पढ़ने वाला होता है उसे किताब का कीड़ा कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ होता है थोड़े में बहुत कहना। क्या होता है? थोड़े में बहुत कहना। दूध का दूध और पानी का पानी करना मुहावरे का अर्थ होता है उचित निर्णय करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखेंगे। कच्चा चिट्ठा खोलना का अर्थ होता है सारा भेद खोल देना। क्या होता है? सारा भेद खोल देना। त्रिशंकु होने का अर्थ होता है किसी और का ना रहना। चलिए यहां से दोस्तों सामान्य अशुद्धियां देखेंगे, क्योंकि यह भी आपके सिलेबस में दिया गया है, इसलिए आप लोग इसे ध्यान से देखते हुए चलिए, इससे संबंधित प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है। पहला है दोस्तों महत्व। महत्व जो लिखा है यह इसका अशुद्ध रूप है, इसका शुद्ध रूप ये वाला जो महत्व लिखा है रेड कलर में, यह इसका शुद्ध रूप है। दूसरा है निरापराध। निरापराध दोस्तों ये अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप निरपराध होता है, ठीक है। दूसरा आपका यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है हस्तक्षेप। हस्तक्षेप जो है ये अशुद्ध रूप है, इसका शुद्ध रूप हस्तक्षेप होता है। ऐसे ही अभ्यस्त जो लिखा है यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप अभ्यस्त होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कवित्री। कवित्री जो लिखा है यह इसका अशुद्ध रूप है, इसका शुद्ध रूप कवयित्री होता है। याद रखिएगा यह काफी ज्यादा पूछा जाता है। अगला है दोस्तों महात्म्य। महात्म्य जो लिखा है यह इसका अशुद्ध रूप है, इसका शुद्ध रूप महात्म्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट है श्रुतिलिपि। श्रुतिलिपि जो है ये अशुद्ध है, श्रुतलिपि जो लिखा है यह इसका शुद्ध रूप है। नेक्स्ट है दुष्चरित्र जो लिखा है यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप दुष्चरित्र होता है, ठीक है। ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए, ये शब्द एग्जाम में पूछे जाते हैं। शमशान जो लिखा गया है यह इसका अशुद्ध रूप है, इसका शुद्ध रूप ये दूसरा शमशान जो लिखा है यह इसका शुद्ध रूप है। नेक्स्ट है अध्ययन जो लिखा है यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप अध्ययन होता है। ऊपर लिखित जो लिखा है यह क्या है? अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप ऊपर ही लिखित होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रतिनिधि। प्रतिनिधि जो लिखा है यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप प्रतिनिधि होता है। तो ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए, इसी से रिलेटेड प्रश्न आगे आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है अत्याधिक। अत्याधिक अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप अत्यधिक होता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है विदुषी, यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप विदुषी होता है। नेक्स्ट है क्लेश। क्लेश यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप क्लेश होता है जो रेड कलर में है। नेक्स्ट है अनुसांगिक, यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप आनुषंगिक होता है, ध्यान से देखते हुए चलिए। नेक्स्ट है अनुग्रहित। अनुग्रहित अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप अनुगृहीत होता है। नेक्स्ट है नर्क। नर्क ये अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप नरक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखेंगे। टिप्पणी। टिप्पणी जो लिखा है यह अशुद्ध रूप है, इसका शुद्ध रूप टिप्पणी होगा, जो रेड कलर में लिखा है यह शुद्ध है। नेक्स्ट है विरहड़ी। विरहड़ी दोस्तों अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप विरहिणी होता है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रज्वलित। प्रज्वलित ये अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप प्रज्वलित होता है। नेक्स्ट है पूजनीय। पूजनीय क्या है? ये अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप पूजनीय होता है, इसको याद रखिएगा। अगला है कुमुदनी। कुमुदनी दोस्तों ये अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप कुमुदिनी होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अनुग्रह, अनुग्रह यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप अनुग्रह होता है। नेक्स्ट है प्रमाणिक, प्रमाणिक अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप प्रामाणिक होता है। ठीक है, नेक्स्ट है विशिष्ट, विशिष्ट दोस्तों ये अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप विशिष्ट होता है। नेक्स्ट है निरसता, यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप नीरसता होता है। तो सभी ध्यान से देखते हुए चलिए। अब यहाँ से दोस्तों लेखक और रचनाओं से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो इसे भी आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए, क्योंकि यह भी आपके सिलेबस में दिया गया है। पहला है दोस्तों हिंदी प्रदीप। हिंदी प्रदीप के संपादक कौन है पूछा जाता है, तो इसका जवाब है बालकृष्ण भट्ट। नेक्स्ट है सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन है? सरस्वती पत्रिका के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। अगला देखेंगे हिंदी नवजीवन के संपादक कौन है? हिंदी नवजीवन के संपादक गांधी जी हैं। नेक्स्ट है वीसल देव रासो के रचयिता कौन है? तो नरपति नाल हैं, याद रखिएगा नरपति नाल हैं। नेक्स्ट है चंदायन। चंदायन किसकी कृति है? तो ये मुल्ला दाऊद की कृति है, इसको याद रखिएगा। अगला है पद्मावत। पद्मावत किसकी रचना है? पद्मावत ये जायसी की रचना है, इसको ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है कवि प्रिया। कवि प्रिया दोस्तों ये केशव की रचना है, इसको याद रखिएगा। अगला है भारत भारती के रचयिता कौन है? भारत भारती के रचयिता मैथिली शरण गुप्त हैं, इन्हें याद रखिएगा। और शेष कादम्बरी के रचयिता अलका सरावगी हैं। कौन है? अलका सरावगी हैं, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। पूस की रात के रचनाकार कौन है? पूस की रात के रचनाकार प्रेमचंद हैं। नेक्स्ट है ध्रुव स्वामिनी के रचयिता, ध्रुव स्वामिनी के रचयिता जयशंकर प्रसाद हैं। सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से देखते हुए चलिए, इसी से रिलेटेड प्रश्न आगे आपको देखने को मिलेगा। कविता क्या है के रचनाकार कौन है? रामचंद्र शुक्ल हैं, इनको याद रखिएगा। और गंगा छवि वर्णन के रचनाकार कौन है? गंगा छवि वर्णन के रचनाकार भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। भिक्षुक कविता के रचयिता कौन है? तो भिक्षुक कविता के रचयिता निराला हैं। और पल्लव के रचयिता कौन है? पल्लव के रचयिता सुमित्रा नंदन पंत हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है चिंतामणि के रचयिता कौन है? चिंतामणि के रचयिता रामचंद्र शुक्ल हैं। नेक्स्ट है बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। पंक्तियों के रचयिता कौन है? इन पंक्तियों के रचयिता सुभद्रा कुमारी चौहान हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जावे वीर अनेक। पंक्तियों के रचयिता कौन है? माखन लाल चतुर्वेदी हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है इदन्नम रचना। इदन्नम रचना किसकी है? तो मैत्रेयी पुष्पा की रचना है, याद रखिएगा। चांद का मुंह टेढ़ा के लेखक गजानन माधव मुक्तिबोध हैं, इनको याद रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे बीजक, ये कबीर की रचना है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और पराधीन सपने सुख नाही, ये तुलसीदास की पंक्तियां हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मेरी तिब्बत यात्रा के रचनाकार राहुल सांकृत्यायन है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है।
अन्या से अनन्या, यह प्रभा खेतान की रचना है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, ये भगवती चरण वर्मा की पंक्तियां हैं, इसको याद रखिएगा। यहाँ तक दोस्तों आपका थ्योरी सेक्शन पूरा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से टॉप सिक्सटी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो केवल मुहावरे एवं लोकोक्तियां, सामान्य अशुद्धियां और लेखक तथा रचनाओं से ही संबंधित हैं। तो चलिए सभी प्रश्नों को आप लोग ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। पहला प्रश्न है, सिर से पानी गुजर जाना मुहावरे का अर्थ होता है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, सहनशीलता की सीमा टूट जाना। सिर से पानी गुजर जाना मुहावरे का अर्थ होता है सहनशीलता की सीमा टूट जाना। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, आंखों का तारा होना, इसका अर्थ क्या होता है आपको बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, आंखों का तारा होना, इसका अर्थ होता है बहुत प्रिय होना। क्या होता है? बहुत प्रिय होना। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, बाल की खाल निकालना, इसका क्या अर्थ है आपको बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, बाल की खाल निकालना, इसका अर्थ होता है बहुत छानबीन करना। क्या होता है? बहुत छानबीन करना। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आसमान पर दिए जलाना, इसका क्या अर्थ है आप लोग जल्दी से बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, आसमान पर दिए जलाना, इसका अर्थ होता है वीरता या साहस का कार्य करना। क्या होता है? वीरता या साहस का कार्य करना। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। वेद वाक्य मानना, वेद वाक्य मानना, इसका क्या अर्थ है आपको बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, वेद वाक्य मानना, इसका अर्थ होता है प्रमाणित बात को मानना। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, उड़ती चिड़िया पहचानना, इसका क्या अर्थ है आप लोग जल्दी से बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, रहस्य की बात तत्काल जानना। उड़ती चिड़िया पहचानना का अर्थ होता है रहस्य की बात तत्काल जानना। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। गुरु कीजे जान पानी पीजे छान, इसका क्या अर्थ है आप लोग जल्दी से बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, जानकारी प्राप्त कर ही कोई काम करना। गुरु कीजे जान पानी पीजे छान, इसका अर्थ होता है जानकारी प्राप्त कर ही कोई काम करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, छप्पर पर फूस नहीं डेवढ़ी पर नाच। छप्पर पर फूस नहीं डेवढ़ी पर नाच, इसका क्या अर्थ है आपको यह बताना है।
आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, दिखावटी ठाट बाट पर वास्तविकता कुछ नहीं, छप्पर पर फूस नहीं, डेवढ़ी पर नाच। इसका अर्थ होता है दिखावटी ठाट बाट पर वास्तविकता कुछ नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, गए थे रोजा छुड़ाने गले नमाज पड़ी, इसका क्या अर्थ है? आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, सुख प्राप्ति के लिए प्रयास में दुख का पीछे पड़ जाना। गए थे रोजा छुड़ाने गले नमाज पड़ी का अर्थ होता है सुख प्राप्ति के लिए प्रयास में दुख का पीछे पड़ जाना। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, आंखों में गड़ना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, वस्तु को पाने की उत्कृष्ट लालसा रखना। आंखों में गड़ना मुहावरे का अर्थ होता है वस्तु को पाने की उत्कृष्ट लालसा रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, वांछित कार्य को छोड़कर अन्य कार्य में लग जाना। क्या होता है? वांछित कार्य को छोड़कर अन्य कार्य में लग जाना। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, उठ जाना मुहावरे का अर्थ क्या है? आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, मर जाना। उठ जाना मुहावरे का अर्थ होता है मर जाना। बी ऑप्शन आपका राइट है। एक आंख से देखना का अर्थ है, एक आंख से देखने का क्या अर्थ है आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, समान भाव से देखना। एक आंख से देखने का अर्थ होता है समान भाव से देखना। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, एक लाठी से सबको हाँकना का अर्थ है, इसका क्या अर्थ है आपको बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, सभी के लिए समान नीति अपनाना। एक लाठी से सबको हाँकना का अर्थ होता है सभी के लिए समान नीति अपनाना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, खरी खरी सुनाना का क्या अर्थ है? आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, खरी खरी सुनाना का अर्थ होता है साफ साफ कहना। क्या होता है? साफ साफ कहना। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खरी खोटी सुनाना का तात्पर्य है, इसका क्या तात्पर्य है आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, भला बुरा कहना। खरी खोटी सुनाना का अर्थ होता है भला बुरा कहना। बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, यह मुंह और मसूर की दाल का क्या अर्थ है, आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, अपनी औकात से बढ़कर बात करना। यह मुंह और मसूर की दाल का अर्थ होता है अपनी औकात से बढ़कर बात करना। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता का तात्पर्य है, इसका क्या तात्पर्य है आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, झूठी रईसी दिखाना। तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता का अर्थ होता है झूठी रईसी दिखाना। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, गंगा नहाना मुहावरे का क्या अर्थ है, आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, कठिन कार्य पूर्ण करना। गंगा नहाना मुहावरे का अर्थ होता है कठिन कार्य पूर्ण करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। न तीन में न तेरह में का क्या अर्थ है, आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, जो किसी गणना में ना हो। न तीन में न तेरह में का अर्थ होता है जो किसी गणना में ना हो। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ है, क्या अर्थ है इसका, आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, थोड़े में बहुत कहना। गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ होता है थोड़े में बहुत कहना। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, दूध का दूध और पानी का पानी करना मुहावरे का अर्थ है, इसका क्या अर्थ है आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, उचित निर्णय करना। दूध का दूध और पानी का पानी करना मुहावरे का अर्थ है उचित निर्णय करना। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आंख खुलना मुहावरे का सही अर्थ है, ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, ज्ञान होना। आंख खुलना मुहावरे का सही अर्थ है ज्ञान होना। ए ऑप्शन आपका राइट है। आप लोग सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कच्चा चिट्ठा खोलना का अर्थ है, क्या अर्थ है इसका, आप लोग बताइए। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, सारा भेद खोल देना। कच्चा चिट्ठा खोलना का अर्थ होता है सारा भेद खोल देना। ए ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, महत्व। महत्व जो लिखा गया है यह अशुद्ध लिखा गया है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। और यहाँ पर निस्संदेह निसंकोच और उज्जवल ये तीनों शुद्ध रूप में लिखे गए हैं, इसलिए यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा अशुद्ध है, आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन निरापराध। निरापराध जो लिखा गया है यह अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप निरपराध होता है। क्या होता है? निरपराध होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अशुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है, कौन सा अशुद्ध है, आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन हस्ताक्षेप। हस्ताक्षेप जो लिखा गया है यह अशुद्ध लिखा गया है, इसका शुद्ध रूप हस्तक्षेप होता है। क्या होता है? हस्तक्षेप होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शुद्ध शब्द छाटिए, इसमें से कौन सा शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन अभ्यस्त। अभ्यस्त जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, कौन सा शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन कवयित्री। कवयित्री बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, महात्म्य का शुद्ध रूप क्या है, आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन महात्म्य। महात्म्य जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, कौन सा इसमें से शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन श्रुतलिपि। श्रुतलिपि जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी चुनिए, कौन सा शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन। सी ऑप्शन में जो शमशान लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, कौन सा शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन अध्ययन। अध्ययन जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, बी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन सच्चिदानंद। सच्चिदानंद जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी चुनिए, कौन सा शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन ऊपरी लिखित। ऊपरी लिखित जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन अत्यधिक। अत्यधिक जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है, इसलिए डी ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, कौन सा शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन अंत्याक्षरी। अंत्याक्षरी जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। निम्न शब्दों में से कौन सा शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन विदुषी। ए ऑप्शन में जो विदुषी लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, कौन सा शब्द शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन क्लेश। क्लेश जो लिखा गया है सी ऑप्शन में यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, कौन सा शब्द शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन उज्जवल। उज्जवल जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन आनुषंगिक। आनुषंगिक जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है, सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन परीक्षा। परीक्षा जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है और तीनों विकल्प यहाँ पर जो है ये अशुद्ध है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, कौन सा शब्द शुद्ध है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन अनुगृहित। अनुगृहित जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन नरक जो लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन। डी ऑप्शन में जो टिप्पणी लिखा गया है यह बिल्कुल शुद्ध है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, कौन सा शब्द अशुद्ध लिखा गया है आपको यह बताना है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, प्रज्वलित, समुज्ज्वल और उज्ज्वल ये तीनों शुद्ध लिखे गए हैं, लेकिन समुज्ज्वल डी ऑप्शन में जो है यह अशुद्ध लिखा गया है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन बालकृष्ण भट्ट। हिंदी प्रदीप के संपादक बालकृष्ण भट्ट थे, ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन महावीर प्रसाद द्विवेदी। सरस्वती पत्रिका के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी थे, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, हिंदी नवजीवन के संपादक कौन थे? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन गांधी जी। हिंदी नवजीवन के संपादक गांधी जी थे, सी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, नासिकेतोपाख्यान के रचयिता कौन थे? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन सदल मिश्र। नासिकेतोपाख्यान के रचयिता सदल मिश्र थे, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, वीसल देव रासो के रचयिता का नाम क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन नरपति नाल। वीसल देव रासो के रचयिता नरपति नाल है, डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। चंदायन किसकी कृति है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन मुल्ला दाऊद। चंदायन मुल्ला दाऊद की कृति है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सी रचना जायसी की है? आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन पद्मावत। पद्मावत जायसी की रचना है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, अन्या से अनन्या किसकी रचना है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन प्रभा खेतान। अन्या से अनन्या प्रभा खेतान की रचना है, डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहां चले, ये किसकी पंक्तियां हैं?
ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन भगवती चरण वर्मा। ये पंक्तियां भगवती चरण वर्मा की हैं, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है इदन्नम रचना किसकी है? आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन मैत्रेयी पुष्पा। इदन्नम दोस्तों ये मैत्रेयी पुष्पा की रचना है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, बीजक किसकी रचना है? आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन कबीर। बीजक कबीर की रचना है, सी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है चांद का मुंह टेढ़ा है के लेखक कौन है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन गजानन माधव मुक्तिबोध। चांद का मुंह टेढ़ा के लेखक गजानन माधव मुक्तिबोध हैं, सी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, पराधीन सपने सुख नाही किसकी पंक्तियां हैं? आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन तुलसीदास। पराधीन सपने सुख नाही ये पंक्तियां तुलसीदास की हैं, डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, मेरी तिब्बत यात्रा के रचनाकार कौन है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन राहुल सांकृत्यायन। मेरी तिब्बत यात्रा के रचनाकार राहुल सांकृत्यायन है, डी ऑप्शन आपका राइट है। अब यहाँ से दोस्तों सामान्य हिंदी के सभी टॉपिक से टॉप 51 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, दामिनी का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है नवनीत, चमक, ऊर्जा, बिजली। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन बिजली। याद रखिएगा दामिनी का पर्यायवाची शब्द बिजली है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। दामिनी के अन्य पर्यायवाची शब्द की बात करें तो याद रखिएगा विद्युत, चपला, तड़ित और चंचला, ये सभी दोस्तों दामिनी के पर्यायवाची शब्द हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। निश्चित समयावधि में होने वाला आदेश के लिए उपयुक्त शब्द क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन है अधिदेश, अध्यादेश, अधो आदेश, अध्य आदेश। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों निश्चित समयावधि में होने वाला आदेश के लिए एक उपयुक्त शब्द अध्यादेश होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विपद जाल में कौन सी सन्धि है?
ऑप्शन है व्यंजन सन्धि, वृद्ध सन्धि, दीर्घ सन्धि, गुण सन्धि। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन व्यंजन सन्धि। याद रखिएगा विपद जाल में व्यंजन सन्धि है और विपद जाल का सन्धि विच्छेद विपधन जाल होता है। व्यंजन सन्धि किसे कहते हैं? देखिए दोस्तों, व्यंजन से स्वर अथवा व्यंजन के मेल से उत्पन्न विकार को व्यंजन सन्धि कहते हैं। इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन से हिस्से में त्रुटि है? प्रश्न है, आधुनिक परिवार का एक हिस्सा बनकर जिंदगी मानसिक तनाव से गुजर गई है, किस हिस्से में त्रुटि है? आपको यह बताना है। ऑप्शन है गुजर गई है जिंदगी मानसिक तनाव से आधुनिक परिवार का एक हिस्सा बनकर। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर लिखा गया है आधुनिक परिवार का एक हिस्सा बनकर जिंदगी मानसिक तनाव से गुजर गई है। यहाँ पर दोस्तों गई है जो लिखा है यह गलत है, यहाँ पर होना चाहिए गुजर रही है। क्या होना चाहिए? आधुनिक परिवार का एक हिस्सा बनकर जिंदगी मानसिक तनाव से गुजर रही है, ऐसा होना चाहिए था। इसलिए दोस्तों ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। गुजर गई है यह गलत है, यहाँ पर होना चाहिए गुजर रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, बादशाह शब्द का स्त्रीलिंग रूप है। ऑप्शन है बादशाही, बादशाहीन, बेगम, बादशाहीन। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन बेगम। याद रखिएगा बादशाह शब्द का स्त्रीलिंग बेगम होता है, इसलिए दोस्तों सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, शिव का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है पिनाकी, लंबोदर, पियासु, पिनाक। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन पिनाकी। याद रखिएगा शिव को पिनाकी भी कहा जाता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, दिए गए वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है। यहाँ पर दोस्तों दिया गया है राकेश को उस विद्यालय में इम्तिहान लेने वाला बन कर जाना है। यहाँ पर दोस्तों इम्तिहान लेने वाले के लिए उपयुक्त शब्द क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन है विशेषज्ञ, परीक्षक, अध्यापक, समन्वयक। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन परीक्षक। याद रखिएगा इम्तिहान लेने वाले के लिए उपयुक्त शब्द परीक्षक होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वाग वैभव का सन्धि विच्छेद है। ऑप्शन है वाग धन वैभव या वाक धन वैभव या वाक धन वैभव या वाग धन वैभव। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन वाक धन वैभव। याद रखिएगा वाग वैभव का सन्धि विच्छेद वाक धन वैभव होता है और यह दोस्तों व्यंजन सन्धि का उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। आप लोग सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। कूप मंडूक होना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन है अत्यंत सीमित ज्ञान, कुएं में गिरना, घर में रहना, बहरा। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन अत्यंत सीमित ज्ञान। याद रखिएगा कूप मंडूक होना मुहावरे का अर्थ है अत्यंत सीमित ज्ञान होना। ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है रजनी शब्द का समानार्थक शब्द है। ऑप्शन है दिन, उजाला, सुबह, रात। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन रात। रजनी शब्द का समानार्थी शब्द रात होता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। ध्यान रखिएगा रजनी, निशा, यामिनी, विभावरी ये सभी दोस्तों रात्रि के समानार्थी शब्द हैं। और दोस्तों याद रखिएगा दिवस, उजाला ये सभी दिन के समानार्थी शब्द हैं और प्रातः, प्रभात, अरुणोदय ये सभी दोस्तों सुबह के समानार्थी शब्द हैं। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है साधुआचरण का सन्धि विच्छेद किस क्रम में है। ऑप्शन है साध धन चरण, साधव धन चरण, साधु धन आचरण, साध धन आचरण। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन साधु धन आचरण। याद रखिएगा साधुआचरण का सन्धि विच्छेद साधु धन आचरण होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। यह दोस्तों स्वर सन्धि का उदाहरण है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। मानक भाषा की दृष्टि से अशुद्ध शब्द पहचानिए। ऑप्शन है अस्थाई, हिंदी, हिंदू, दायित्व। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन हिंदू। हिंदू दोस्तों अशुद्ध शब्द है, इसका शुद्ध रूप हिंदू होता है। द में दोस्तों बड़े उ की मात्रा रहेगी तब हिंदू शुद्ध हो जाएगा। यहाँ पर जो हिंदू लिखा गया है यह अशुद्ध शब्द है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अनुचित लोकोक्ति का चयन कीजिए। ऑप्शन है आगे कुआं पीछे खाई, दूसरा है अधजल गगरी पलटत जाए, तीसरा है अपनी पगड़ी अपने हाथ, चौथा है ऊंची दुकान फीका पकवान। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, अधजल गगरी पलटत जाए। यह दोस्तों अनुचित लोकोक्ति है, इसका उचित लोकोक्ति अधजल गगरी छलकत जाए होता है। क्या होता है? अधजल गगरी छलकत जाए होता है, इसलिए दोस्तों बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। मृगांक का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है लोचन, मृग, सुधाकर, कलोल। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन सुधाकर। याद रखिएगा मृगांक का पर्यायवाची शब्द सुधाकर है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है निम्न वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। पहला है उसने वहां पहुंचकर शोर मचाया, दूसरा है मेरे से मत उलझो घर जाओ, तीसरा है उसका घर मेरे को मालूम नहीं, चौथा है मैंने यह कब बोला। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, मैंने यह कब बोला। यह दोस्तों शुद्ध वाक्य है, बाकी तीनों अशुद्ध वाक्य हैं, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आनाकानी करना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन है मना करना, टाल मटोल करना, बुराई करना, इधर उधर करना। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, टाल मटोल करना। आनाकानी करना मुहावरे का सही अर्थ है टाल मटोल करना। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कृष्ण शब्द का स्त्रीलिंग शब्द पहचानिए। ऑप्शन है कृषा, कृष, कृष्ण, कृष्णा। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन कृष्णा। याद रखिएगा कृष्ण शब्द का स्त्रीलिंग शब्द कृष्णा होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। आप लोग सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। साकार का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है आकार, आकाश, सावकाश, निराकार। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन निराकार। याद रखिएगा साकार का विपरीतार्थक शब्द निराकार होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है कोप का विलोम शब्द है। ऑप्शन है शांत, गुस्सा, क्रोध, भयभीत।
आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन शांत। कोप का विलोम शांत होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अनुष्ठान का सन्धि विच्छेद है। ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन अनुधन ठान। याद रखिएगा, अनुष्ठान का सन्धि विच्छेद अनुधन ठान होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, अनुष्ठान यह विसर्ग संधि का उदाहरण है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिसका काम उसी को साजय लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है, आपको यह बताना है। ऑप्शन है जिसका जो काम है वही उसे अच्छी तरह से कर सकता है। दूसरा है काम करने वाला ही सुशोभित होता है। तीसरा है जिसको जो कार्य दिया जाए वही करे। चौथा है अच्छा काम सस्ता है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, जिसका काम उसी को साजे लोकोक्ति का सही अर्थ है जिसका जो काम है वही उसे अच्छी तरह से कर सकता है, इसलिए दोस्तों ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हुई वीरता की के साथ सगाई झांसी में सुभद्रा कुमारी चौहान की पंक्ति को पूर्ण करें। यहाँ पर दोस्तों खाली स्थान भरना है। ऑप्शन है वैभव, वीरांगना, कायर, संपन्नता। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन वैभव। यहाँ पर दोस्तों खाली स्थान में वैभव भरा जाएगा और पूरा वाक्य हो जाएगा हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में। ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, समानार्थी जोड़े का अनुपयुक्त विकल्प चुनिए। ऑप्शन है उपयोगी, उपादेय, इष्टकार। क्या यह सही है? तो यह बिल्कुल उपयुक्त जोड़ा है दोस्तों, क्योंकि उपयोगी का पर्यायवाची उपादेय और इष्टकर होता है। ठीक है, तो पहला उपयुक्त है। दूसरा है काक, काक सारंग और मयूर। काक का पर्यायवाची सारंग और मयूर नहीं है दोस्तों, काक का पर्यायवाची यहाँ पर सारंग और मयूर नहीं है, इसलिए दूसरा विकल्प यहाँ पर अनुपयुक्त है। ठीक है, और यही आपको बताना था। यहाँ पर दोस्तों सारंग और मयूर जो है ये मोर के पर्यायवाची शब्द हैं, इसे याद रखिएगा। पुष्कर के पर्यायवाची जलाशय और ताल होता है, यह सही है। चौथा है भूमि का पर्यायवाची मही और धरा होता है, यह भी सही है, इसलिए दोस्तों बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अल्प का विलोम शब्द है।
ऑप्शन है कई, बहुत, बहु, सर्व। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन बहु। याद रखिएगा अल्प का अर्थ थोड़ा होता है एवं बहु का अर्थ अधिक होता है, इसलिए दोस्तों अल्प का विलोम बहु हो जाएगा। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अंबर का समानार्थी नहीं है? ऑप्शन है आकाश, कपास, वस्त्र, धातु। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन धातु। धातु दोस्तों अंबर का समानार्थी नहीं है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। देखिए दोस्तों आकाश, वस्त्र और कपास ये सभी अंबर के अनेकार्थी शब्द हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, क्षीर का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है खीर, जल, दूध, नीर। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन दूध। याद रखिएगा क्षीर का पर्यायवाची दूध होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा तत्सम शब्द है? ऑप्शन है अस्थि, बेगम, चपरासी, जमीन। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन अस्थि। अस्थि दोस्तों तत्सम शब्द है और इसका तद्भव दोस्तों हड्डी होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किरण का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है तीर, कूल, रश्मि, अनल। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन रश्मि। किरण का पर्यायवाची शब्द रश्मि है, सी ऑप्शन आपका राइट है। किरण के दोस्तों और भी पर्यायवाची शब्द हैं जैसे कि अंशु, मरीच, मयूख, ये सभी दोस्तों किरण के पर्यायवाची शब्द हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से अशुद्ध शब्द पहचानिए। ऑप्शन है कल्याण, भाषा, नमस्कार, कल्याण। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन कल्याण। कल्याण दोस्तों यह अशुद्ध शब्द है, बाकी तीनों शुद्ध शब्द लिखे गए हैं। यहाँ पर दोस्तों कल्याण, भाषा, नमस्कार ये तीनों शुद्ध हैं, लेकिन कल्याण जो लिखा है यह अशुद्ध है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अत्यावश्यक में कौन सी सन्धि है? ऑप्शन है अयाद, यण, विसर्ग, पूर्व रूप। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन यण सन्धि। अत्यावश्यक में यण सन्धि है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, अत्यावश्यक का सन्धि विच्छेद अतिधन आवश्यक होता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आय का विलोम शब्द है। ऑप्शन है व्यय, हानि, अल्प, अपचय। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन व्यय। आय का विलोम व्यय होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से शुद्ध वाक्य पहचानिए। ऑप्शन है, गर्मी को उमस होने के बाद वर्षा शुरू होने को हुई। दूसरा है, यदि हमें जीवन में कुछ प्राप्त करना है तो पुरुषार्थ को अपने जीवन का लक्ष्य बनाना चाहिए। तीसरा है, विश्वनाथ अपने परिवारियों के साथ किसी महानगर में एक छोटे तंग मकान में रहता है। चौथा है, कई वर्षों से निर्मला के मन में तीर्थ यात्राओं की बड़ी लालसा थी। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध वाक्य है, यदि हमें जीवन में कुछ प्राप्त करना है तो पुरुषार्थ को अपने जीवन का लक्ष्य बनाना चाहिए। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पंडित का स्त्रीलिंग शब्द बताइए। ऑप्शन है पंडित पत्नी, पंडिती, पंडिती, पंडिताइन। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन पंडिताइन। याद रखिएगा, पंडित का स्त्रीलिंग शब्द पंडिताइन होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, रसिक प्रिया के लेखक कौन है? ऑप्शन है मलुकदास, बिहारी लाल, दादू दयाल, केशवदास। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन केशवदास। रसिक प्रिया के लेखक केशवदास हैं, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में महान शब्द का विलोम है। ऑप्शन है तुच्छ, छोटा, क्षुद्र, अमहान। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन तुच्छ। महान शब्द का विलोम दोस्तों तुच्छ होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न का शुद्ध वाक्य पहचानिए। बच्चों का गुस्सा मत करो, इसका दोस्तों शुद्ध वाक्य क्या है आपको यह बताना है। ऑप्शन है बच्चों को गुस्सा मत करो, दूसरा है बच्चों पर गुस्सा मत करो, तीसरा है बच्चों के ऊपर गुस्सा मत करो, चौथा है बच्चों का गुस्सा मत करो। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन बच्चों पर गुस्सा मत करो। यह दोस्तों बिल्कुल शुद्ध वाक्य है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, नौ दो ग्यारह होना।
इस मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन है गायब कर देना, भाग जाना, नौ और दो गिनना, बहुत से मित्र इकट्ठे होना। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, भाग जाना। नौ दो ग्यारह होना इस मुहावरे का अर्थ है भाग जाना। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, शिवालय में कौन सी सन्धि है? ऑप्शन है दीर्घ सन्धि, गुण सन्धि, यण सन्धि, अयाद सन्धि। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, दीर्घ सन्धि। शिवालय में दीर्घ सन्धि है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। देखिए दोस्तों, शिवालय का सन्धि विच्छेद शिवधन आलय होता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में अंत का विलोम शब्द है। ऑप्शन है आदि, अग्र, इति, अपूर्ण। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, आदि। देखिए दोस्तों, अंत का विलोम आदि होता है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सब्ज बाग दिखाना इस मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन है हिम्मत बढ़ाना, धोखा देना, हरे भरे उद्यानों की सैर करना, झूठे वादे करना। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, झूठे वादे करना। सब्ज बाग दिखाना इस मुहावरे का अर्थ है झूठे वादे करना। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन से विकल्प में त्रुटि नहीं है? ऑप्शन है मैंने उस कागज में हस्ताक्षर कर दिए, दूसरा है उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिया, तीसरा है उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिए, चौथा है मैंने हस्ताक्षर कर दिया उस कागज पर। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिया। इसमें दोस्तों कोई त्रुटि नहीं है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जनमेजय का नाग यज्ञ की रचना किसने की है? ऑप्शन है सेठ गोविंद दास, जयशंकर प्रसाद, लक्ष्मी नारायण लाल, गोविंद वल्लभ पंत। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, जयशंकर प्रसाद। याद रखिएगा, जनमेजय का नाग यज्ञ की रचना जयशंकर प्रसाद ने की थी, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, जयशंकर प्रसाद छायावादी युग के कवि थे और इन्होंने अनेक नाटक, कहानी, उपन्यास एवं कविताओं की रचना की है, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा भिन्न है?
ऑप्शन है परलोक, स्वर्ग आदि, अन्य लोक, अन्य आदमी। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन अन्य आदमी। देखिए दोस्तों परलोक, स्वर्ग आदि, अन्य लोक, ये तीनों दोस्तों पर्यायवाची शब्द हैं। यहाँ पर दोस्तों अन्य आदमी इन तीनों से भिन्न है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विकर्षण का विलोम शब्द है। ऑप्शन है घर्षण, आकर्षण, समर्पण, तर्पण। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन आकर्षण। याद रखिएगा विकर्षण का विलोम शब्द आकर्षण होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वाक्य खंड के लिए एक शब्द बताइए। वाक्य है जिसका विभाजन ना किया जा सके उसके लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन है अखंडित, अविभाज्य, अविभक्त, अखंड। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन अविभाज्य। देखिए दोस्तों जिसका विभाजन ना किया जा सके उसके लिए एक शब्द अविभाज्य होता है, इसलिए बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, यद्यप में कौन सी सन्धि है? ऑप्शन है यण सन्धि, व्यंजन सन्धि, विसर्ग सन्धि, दीर्घ सन्धि। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन यण सन्धि। यद्यप में यण सन्धि है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। ध्यान रखिएगा यद्यप का सन्धि विच्छेद यदि धन अपि होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अपना हाथ जगन्नाथ लोकोक्ति का सही अर्थ है। ऑप्शन है ईश्वर से साक्षात्कार करना, ईश्वर के समक्ष हाथ फैलाना, अपना काम स्वयं द्वारा ही संपन्न करना उचित होता है, अपने हाथ में ईश्वर की मूर्ति देखना। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन। देखिए दोस्तों अपना हाथ जगन्नाथ लोकोक्ति का सही अर्थ है अपना काम स्वयं द्वारा ही संपन्न करना उचित होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, उत्कर्ष का विलोम शब्द है। ऑप्शन है आकर्ष, निष्कर्ष, अपकर्ष, मध्याकर्ष। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन अपकर्ष। उत्कर्ष का विलोम अपकर्ष होता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिसका ऋण लिया हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है।
ऑप्शन है ऋणदाता, अदाता, कर्जदाता, कर्जदार। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन कर्जदाता। जिसका ऋण लिया हो उसे दोस्तों कर्जदाता कहते हैं, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, चुल्लू भर पानी में डूबना मुहावरे का सही अर्थ है। ऑप्शन है नदी में डूब जाना, लज्जा को पानी में डुबो देना, नदी से चुल्लू भर पानी निकालना, लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना। चुल्लू भर पानी में डूबना मुहावरे का सही अर्थ है लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना। डी ऑप्शन आपका राइट है। अत्युत्तम किन दो शब्दों से बना है? ऑप्शन है अत्यधन उत्तम, अतिधन उत्तम, अत्युधनतम, अत्युधनतम। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन अतिधन उत्तम। याद रखिएगा अत्युत्तम अतिधन उत्तम शब्दों से मिलकर बना है और इसमें दोस्तों यण सन्धि है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। बी ऑप्शन आपका राइट है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। इस क्लास से आपको पेट एग्जाम में प्रश्न देखने को जरूर मिलेगा। आशा है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।